Hello students, welcome to Biomentors Classes Online. Today we are going to discuss the next topic in our chapter Electrostatic Potential and Capacitance. और आज का जो अपना टॉपिक है वो है parallel plate capacitor. So heading डाल सकते हैं आप लोग parallel plate capacitor, बराबर है। सो, हम लोग स्टार्ट करेंगे parallel plate capacitor के कॉन्सेप्ट से और देखते हैं यहां पर क्या चीजें हमारे पास में पॉसिबल है, किस प्रकार से हम लोग कर सकते हैं। तो बेसिकली देखो, पहले तो हम लोग capacitor के बारे में हम लोग पढ़ चुके हैं और capacitor के बारे में बेसिक आइडिया हमें मालूम है कि जब हमारे पास में दो कंडक्टर्स होते हैं, उन पर अपोजिट चार्ज होता है और उन्हें एक स्मॉल सेपरेशन पर जब रख देते हैं तो वो capacitor बनाते हैं। वो क्या बनाते हैं? Capacitor फॉर्म करते हैं। ऐसा हम लोग पढ़ चुके हैं। और हमने क्या पढ़ा हुआ है? हम लोगों ने पढ़ा हुआ है कि capacity को कैसे इंक्रीज किया जाता है, किस प्रकार से capacity क्या होती है, इंक्रीज होती है। यस और नो, तो मैंने बोला बिल्कुल ठीक है। नाउ अब हम लोगों को स्पेसिफिकली parallel plate capacitor के बारे में बात करनी है, लेकिन उस पर बात करने से पहले मैं एक सिंपल सी बात बोलूंगा कि जो हम लोगों ने कंडक्टर का कॉन्सेप्ट पढ़ा हुआ है प्रीवियस लेक्चर में, उसको एक बार आप रिकॉल कर लीजिए ताकि हम लोग यहां पर आगे बढ़ सकते हैं। ठीक है, यस और नो, तो मैंने बोला ठीक है। अब parallel plate capacitor की जब मैं बात करता हूं तो बेसिकली देखो parallel plate capacitor क्या होता है कि जब आपके पास में दो कंडक्टिव प्लेट्स हैं, दो कंडक्टिंग प्लेट्स को जो कि जनरली अब हमारी मेटल की होंगी, इनको मैंने एक स्मॉल सेपरेशन डी पर रख दिया है। ठीक है, स्मॉल सेपरेशन डी पर रख दिया है, तो ये आपका parallel plate capacitor बन जाता है। ठीक है, इतना ही सिंपल है और कुछ भी नहीं है। और इसका जो प्लेट का एरिया है वो है आपके पास में ए, सेपरेशन डी है, दोनों प्लेट्स आइडेंटिकल हैं अभी हमारे केस में। ठीक है, अभी हमारे केस में प्लेट का एरिया कितना है, A, one side of area is A. देखो हमेशा ध्यान रखना, हमेशा इसमें एक साइड के ही एरिया की बात करी जाती है क्योंकि हम लोगों को अंदर वाला एरिया ही इंपॉर्टेंट होता है। अब मैं अपने कॉन्सेप्ट को आगे बढ़ाने के लिए मैं क्या करता हूं, अपने कॉन्सेप्ट को आगे बढ़ाने के लिए कुछ चीजों को जो प्रीवियसली हम लोगों ने डिस्कस करी हुई है वहां से हम लोग इसको स्टार्ट करेंगे। ठीक है, मैंने क्या बोला, मैंने सिर्फ इतना बोला कि भैया यदि देखो parallel plate capacitor में क्या हो रहा है, दो मेटल की प्लेट्स, एरिया ए है और उनके बीच की डिस्टेंस डी है, तो वो आपका parallel plate capacitor बन गया। लेकिन क्या ऐसा करने से हमारी capacity पर कोई फर्क पड़ा है या नहीं पड़ा है, तो वहीं से हम लोग स्टार्ट करेंगे। इवन दो मैं जानता हूं कि capacity इंक्रीज हो रही है, लेकिन how the capacity is been increase, इस टॉपिक के साथ में ही मैं अपने टॉपिक की शुरुआत करूंगा ताकि आप लोगों को प्रीवियस जो पढ़ा हुआ है वो एक बार रिकॉल हो जाएगा। जिसको प्रीवियस लेक्चर में थोड़ा बहुत बाउंसर लगा होगा तो वो बाउंसर भी आज आप खेल पाओगे, क्योंकि वापस से रिवीजन ही चल रहा है। स्टार्टिंग के 5 से 10 मिनट, हो सकता है 15 मिनट तक ये टॉपिक खींचे, वहां तक आपका ये रिवीजन वाला ही फंडा चल रहा है। Are you getting my point, yes और नो? तो मैंने बोला बिल्कुल ठीक है। तो अब हम लोग क्या करते हैं, देखो शुरुआत करते हैं सबसे पहले, शुरुआत करते हैं सबसे पहले take an insulated, take an insulated plate of area A, ठीक है, एरिया ए, और इस प्लेट को मैंने नाम दिया है, इस ना, प्लेट को मैंने नाम दिया है यहां पर P1, ठीक है, क्या नाम दिया है, P1, और give charge, give charge Q, मैंने इसको चार्ज कितना दे दिया, Q चार्ज मैंने इसको दे दिया। तो आगे बढ़ा, बढ़ जाइए और इसको जरा ड्रॉ करने की कोशिश कीजिए कैसा बन जाएगा। तो देखो हमारे पास में कुछ ऐसी सिचुएशन आ गई है, ठीक है, ये हमारी सिचुएशन, मैंने इसको इंसुलेट करके रखा है और ये साइड से मान लीजिए इंसुलेशन है, तो बेटा इस पर जो चार्ज है वो पूरा इस साइड में पहुंच गया है। मतलब देखो आगे की जो कहानी आएगी उसकी शुरुआत हम लोग यहीं से बिल्टअप करते हुए चल रहे हैं। आगे भी जब मैं capacitor पढ़ा रहा हूंगा तो उसमें भले हम लोग इंसुलेशन नहीं लगाएंगे, उसमें इंसुलेशन नहीं लगाया जाएगा, आगे की बातें कुछ बता रहा हूं मैं, लेकिन उसमें भी चार्ज आके इसी साइड में इकट्ठा होगा, ठीक है। It is my first plate या लेफ्ट हैंड साइड की प्लेट है जिसको मैंने नाम देना है P1, और वो नाम मैंने P1 यहां पर लिख दिया। इसका एरिया कितना है, इसका एरिया है आपका A, मतलब आपका जो चार्ज Q है इस पर चार्ज भी लिख देता हूं मैं, चार्ज है Q, ये चार्ज Q जो है वो एरिया A पर क्या है, डिस्ट्रीब्यूटेड है। एरिया A पर चार्ज क्या है आपका, डिस्ट्रीब्यूटेड है। ओ साइड से इंसुलेटेड है, मतलब वहां चार्ज आपका नहीं जा रहा है। क्या ये बात समझ में आई? मैं बोला ठीक है। अब यदि इसके पास में कुछ चार्ज प्रेजेंट है, ठीक है, देखो सेपरेशन कर रहा हूं ताकि आपको समझ आऊं। मैंने बोला इस प्लेट की सिचुएशन हाल फिलहाल ये है कि इसके पास में जो चार्ज है वो Q, एरिया है आपका A। मैंने बोला यदि चार्ज आपने दिया है किसी कंडक्टर को तो it will have some potential. तो मैंने बोल दिया भैया इसका जो पोटेंशियल आ रहा है यहां पर, इसके पास में कोई तो भी एक पॉइंट कंसीडर करता हूं, कहीं मान लीजिए यहां पर कोई तो भी एक पॉइंट कंसीडर कर लिया है, इस जगह पर यदि मैं V लिख रहा हूं तो मैंने मान लिया वो पोटेंशियल V है, V मान रख के चल रहा हूं। और इसकी जो capacity है उसे मैंने मान लिया है C1, ठीक है। capacity को मैंने क्या मान लिया, C1। और यहां पर फिर से हम लोग सेग्रीगेशन करके आगे बढ़ते हैं। अब मैं क्या कर रहा हूं, now take another conducting plate. अब एक और आप कंडक्टिंग प्लेट को लीजिए और जिसका नाम मैंने रख दिया है P2, इसका नाम मैंने क्या रख दिया, P2। Place it, place it at a distance, और ये जो डिस्टेंस है बेटा ये छोटी सी डिस्टेंस है, at a distance d from P1, P1 से छोटी सी डिस्टेंस डी पर इस प्लेट को रख दीजिए। जब आप ऐसा करोगे तो क्या होगा, तो भैया देखो मैं यहां पर बना रहा हूं वापस से, लेकिन छोटा करके बना रहा हूं ताकि जगह की कमी नहीं रहे बाद में, ठीक है, ओके। अब देखो यहां पर जरा ध्यान से देखो क्या होगा। इस पर ये आपका प्लस चार्ज, ये तो पहले से ही था प्लस वाली, ये आपकी प्लेट P1 वाली, यहां पर आपका माइनस क्यू चार्ज इंड्यूस होगा और यहां पर आपके पास में प्लस क्यू चार्ज इंड्यूस होगा। क्या ये बात सही है, यस और नो? तो आपने बोला सही बात है, ठीक है। ये P1 प्लेट, ये वाली प्लेट P2। नाउ अब मैं और कुछ काम कर रहा हूं, देखो जो काम करते जा रहा हूं उसको समझते जाइए। और ये जो आपका पॉइंट पहले कंसीडर किया हुआ था वो पॉइंट यहीं पर पड़ा हुआ है, ठीक है, वो कहीं गया नहीं है, ठीक है। आगे बढ़िए। अब मैंने क्या किया, let's say outer side of P2 is connected to earth. अब मैंने इसको क्या कर दिया, अर्थ से कनेक्ट कर दिया। बोलो देखो अर्थ से कनेक्ट करना है, ये मैंने इसको अर्थ से कनेक्ट कर दिया, ठीक है, अर्थ से कनेक्ट कर दिया। और अर्थ से कनेक्ट करने के पश्चात की जो कहानी होगी वो कुछ इस प्रकार से बचेगी क्या, प्लस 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 और माइनस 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 माइनस। बोलो क्या इस प्रकार की कहानी यहां पर बचेगी? ये प्लेट आपकी P1 और ये प्लेट आपकी P2। बोलो क्या ये कहानी यहां पर बचेगी? क्यों? क्योंकि अर्थ को हम लोग जीरो पोटेंशियल पर मानते हैं और इस प्लेट के आ जाने के कारण अब कुछ ना कुछ पोटेंशियल भी डेवलप होगा। यस और नो, होगा या नहीं होगा? तो आप बोलोगे यस होगा। अब कुछ और चीजें जो यहां पर आपको पता होनी चाहिए वो क्या है भैया, यदि यहां पर चार्ज क्यू है तो यहां पर चार्ज माइनस क्यू होना चाहिए, होना चाहिए कि नहीं होना चाहिए? तो आपने बोला सही बात है। और ये जो पॉइंट है यहां पर पहला जो पोटेंशियल था वो वी था, वहां पर पहला जो पोटेंशियल था वो कितना था, वी था। लेकिन अब इस माइनस क्यू चार्ज के कारण भी तो यहां पर पोटेंशियल आएगा, आएगा या नहीं आएगा? तो मैंने बोला बिल्कुल सही बात है। सो नाउ लेट्स से कि, uh, potential Due to minus Q charge, due to minus Q charge is V1, ठीक है, कितना लिख दिया V1। सर ये V ही आना चाहिए था ना, V1 क्यों लिखा है? किसी के मन में ये सवाल आ रहा है, आ रहा है तो लाजमी सवाल है, वाजिब सवाल है। आंसर देखते हैं हम लोग क्या हो रहा है। बेसिकली देखो ये पॉइंट जो है जब मैंने बनाया है तो इसकी ये वाली डिस्टेंस और ये वाली डिस्टेंस के बारे में मैंने कोई कमेंट नहीं किया है। क्या मैंने कमेंट किया है? और वैसे भी आप देखिए यहां पर ये वाली डिस्टेंस थोड़ी सी ज्यादा दिखाई दे रही होगी और ये वाली डिस्टेंस थोड़ी सी कम दिखाई दे रही होगी, तो जाहिर सी बात है जो पोटेंशियल का फॉर्मूला जो भी है होगा उसमें ये कुछ ना कुछ तो अंतर आएगा, आएगा कि नहीं आएगा? मैंने बोला बिल्कुल सही बात है। सो अब, सो अब मैंने इस पोटेंशियल को नाम दे दिया है V1, लेकिन एक बात जरूर है, वो बात क्या है? इट इज, ये जो V1 है it is due to negative charge है। ये किसके कारण आ रहा है? माइनस क्यू चार्ज के कारण आ रहा है, मतलब V1 will be negative, V1 will be negative. बोलो V1 नेगेटिव होगा या नहीं होगा? तो आपने बोला सही बात है सर जी, V1 आपका नेगेटिव होगा। यस और नो? तो मैंने बोला बिल्कुल सही बात है। नाउ एक बात बताओ, नेट पोटेंशियल की यदि मैं बात करता हूं तो नेट पोटेंशियल कितना हो जाएगा उसी सेम पॉइंट पर? तो आप लिखोगे V net will be equals to V, V plus minus V1, मतलब V माइनस का V। बोलो सही है क्या? अरे भाई मैं माइनस साइन को उसी के अंदर में ले रहा हूं, तो V माइनस का V1। अब कई लोग बोलेंगे V1 की वैल्यू नेगेटिव होगी तो ऐसा मत कर देना माइनस माइनस प्लस बना दिया, नहीं, V1 की जो भी वैल्यू है उसका मैग्नीट्यूड वाइज कंसीडर करेंगे, लेकिन मैं बोला कि V1 will be negative, तो इसलिए मैंने माइनस साइन यहां पर लगा दिया है। सो ओवरऑल नेट पोटेंशियल आपका V माइनस का V1 बच रहा है। यस और नो? तो आपने बोला सही बात है। नाउ यदि मैं चार्ज की बात करूं तो चार्ज तो आपका उतना ही है भाई, चार्ज तो आपका उतना ही है, तो इस केस में जो आपकी capacity बनेगी, इस capacity को मैं नाम दे देता हूं C2। बोलो C2 नाम दे दिया। तो ये C2 कितना आएगा? तो ये आएगा बेटा Q अपॉन V माइनस का V1। बोलो V माइनस का V1। तो यहां से मैं एक बात कह सकता हूं कि capacity आपकी बढ़ गई, और capacity बढ़ाना यही हमारा टारगेट हुआ करता था प्रीवियस लेक्चर से, और वो मेरे को अचीव हो गया। सो हम लोग अब कहेंगे कि कहां गया, हाँ, हम लोग कहेंगे कि C2 is greater than C1, so capacity is increase, capacity is increase. ये एक सवाल का आंसर है, ये एक सवाल का आंसर है। बेसिकली सवाल मैं बताता हूं क्या हो रहा है। सवाल ये था कि when A neutral plate या neutral conducting plate is brought near to a charge plate, charge conducting plate, then its capacity increases, decreases, remains same, cannot be commented. So capacity is increased. ये इस सवाल का आंसर है। यस और नो? ओके, बात समझ में आ गई। तो सर parallel plate capacitor का जो कॉन्सेप्ट चल रहा है, तो क्या है ये कॉन्सेप्ट? तो कॉन्सेप्ट बस इतना सा ही है कि बेटा इस अरेंजमेंट में जब हम लोगों ने दो मेटल की प्लेट्स को लिया है तो capacity बढ़ जा रही है और यही हमें चाहिए था। और capacitor का देखो पूरा ओवरऑल बेसिक कॉन्सेप्ट रिकॉल करो, हम लोग बाल्टी में नल से पानी तो आ ही रहा था, आ ही रहा था ही नहीं आ रहा, लेकिन जब बाल्टी में इकट्ठा कर लिया तब हम उसे यूज कर पा रहे थे। फ्लैश सिस्टम, कैमरे का फ्लैश सिस्टम कुछ देर के लिए डिसेबल हो जा रहा, क्यों? स्टोर करने के लिए टाइम चाहिए था। तो ओवरऑल यहां पर वो जो capacity से रिलेटेड पॉइंट है वो यहां पर कवर होता है और यहां पर एक क्वेश्चन का आपको आंसर मिलता है। थियोरेटिकल क्वेश्चन है, पूछ लिया बाई चांस तो आपको आ जाना चाहिए, अब कोई गड़बड़ी नहीं होनी चाहिए। तो मैंने बोला कि भैया ठीक है, सो अब यहां से हमारे पास में parallel plate capacitor की डेफिनेशन बनने लगती है इस अरेंजमेंट को, जिसमें आपके पास में एक पॉजिटिवली चार्ज प्लेट होती है, दूसरी नेगेटिवली चार्ज प्लेट होती है, and both of them are placed nearby at a distance d. Such an arrangement is called as parallel plate capacitor. इस अरेंजमेंट को parallel plate capacitor कहा जाता है, जो हम लोग बेसिकली प्रीवियस लेक्चर में थोड़ा सा सीख के आए हैं। अब यहां पर ऐसा भी लिखा होता है कई बार कि, अ, second plate is earth, basically earthing करने के बाद में ही ऐसा लेके आए हैं हम लोग अरेंजमेंट, लेकिन जब हम लोग सवाल देखेंगे तो उसमें अर्थिंग वगैरह कहीं नहीं दिखाई देगी आपको, ठीक है। Is it clear to you? मैंने बोला ठीक है। अब सवाल ये उठता है कि ये जो C2 आया है, ये जो C2 आया है that is greater than C1, ये बात तो तय है, लेकिन what is the value of C2? या मैं बोलूं, या मैं बोलूं what is the capacity, what is the capacity of this arrangement, इस अरेंजमेंट की capacity कितनी निकल के आ रही है, ये मुझे आपसे पूछना है। तो how will you solve this question, किस प्रकार से आप इसे बताएंगे, ये मेरा सवाल है। तो भैया देखो, मेरा capacitor जो बन रहा है parallel plate capacitor, वो कैसे बन रहा है? एक प्लस प्लेट एक माइनस प्लेट। मैंने बोला सही बात है, तो यहीं से मुझे उठाना पड़ेगा इस वाले क्वेश्चन के आंसर को।
अरे हाँ हो गया। कई बार क्या होता है ना, ऐसे उंगली लगाता हूं, बीच में ये भी टच हो जाता है, ये दोनों टच होके रिजल्ट क्या मिलता है, सिफर। सिफर मतलब शून्य। ओके चलो भाई शुरुआत करते हैं हेडिंग के साथ में, capacity of parallel plate capacitor. Basically क्या है, आपके पास में यहां पर एक फॉर्मूला डिराइव हो रहा है, जिस फॉर्मूले पर न्यूमेरिकल सीखेंगे हम लोग आने वाले लेक्चर में भर भर के न्यूमेरिकल्स करेंगे। आज न्यूमेरिकल नहीं, आज सारे फॉर्मूले बस आपको कवर कराने हैं, वो मेरा फर्स्ट टारगेट है। सो मैंने क्या बोला, वही आपकी पहली प्लेट P1 मैंने ले चुका हूं, इसके थोड़ी सी दूरी पर आपकी सेकंड प्लेट यहां पर लगा चुका हूं, इसका नाम P2 मैं दे चुका हूं। P1 वाली प्लेट पर आपका पॉजिटिव चार्ज मैंने रख दिया है, इस पर मैंने माइनस क्यू चार्ज यहां पर लगा दिया है। ठीक है, एक बात और मैं एडिशनल यहां पर कर रहा हूं पहले से ही, एक पॉइंट और मैं एडिशनल यहां पर ले रहा हूं, वो ये है कि मान के चलो इन मान के चलो इनके बीच में एक डाई इलेक्ट्रिक मटेरियल भरा हुआ है। ठीक है, क्योंकि साथ में आने वाली जो हेडिंग होगी वो इसी पर बेस्ड होगी, तो मैंने क्या कर दिया है, let's say we have, uh, filled the medium और the space between the plates with the medium of permittivity epsilon या मीडियम ऑफ डाइइलेक्ट्रिक कांस्टेंट के, कुछ भी बोलूं एक ही बात है। मैंने क्या बोला जरा सुन, देखो मैं लिखता हूं तो उससे कई बार बच्चों को आसानी होती है। मैंने बोला कि space between plates, space between plates is filled with, filled with medium of permittivity. देखो ये डिफरेंसेस समझ में आनी चाहिए बेटा। परमिटिविटी लिखा हूं तो मैं लिख दिया हूं एप्सिलॉन और, और, और डाई इलेक्ट्रिक कांस्टेंट लिख रहा हूं मैं, डाई इलेक्ट्रिक कांस्टेंट, तो बेटा मैं इसे लिख देता हूं के से। ठीक है, ओवरऑल कहानी वही है। कैसे कहानी वही है, कई लोग तो इसी में कंफ्यूज होंगे, तो उनको कहानी को मैं समझा देता हूं बेटा क्या है। आपको पता होना चाहिए एप्सिलॉन बराबर होता है epsilon naught into epsilon R, जहां पर एप्सिलॉन का मतलब होता है permittivity of medium, epsilon naught is the permittivity of free space, epsilon R is the relative permittivity of the medium. और इसी चीज को हम लोग इस प्रकार से भी लिख देते हैं, वो ये है एप्सिलॉन बराबर epsilon naught K. So K is the dielectric constant of the medium और एप्सिलॉन आर और के आपके इक्विवेलेंट ही हैं। एप्सिलॉन नॉट आपका परमिटिविटी ऑफ फ्री स्पेस है, एप्सिलॉन आपका परमिटिविटी ऑफ मीडियम ही है, उसमें कोई अंतर नहीं आया है। यस और नो? मैं बोला ठीक है सर, अब ऐसा करने के पश्चात क्या होगा जरा आप मुझे बताइए। तो उसको समझने के लिए आपको फिर से थोड़ा सा बैक में जाना पड़ेगा, और वो बैक में क्या जाना है वो समझिए। यदि मैंने इस मीडियम को यहां पर नहीं डाला होता तो आप क्या देख पा रहे थे, समझिए। देखो मैं क्या बोल रहा हूं, ये आपकी प्लेट्स थी, यस और नो, ये आपकी प्लेट्स थी, यस, यहां पर आपका पॉजिटिव चार्ज था, यहां पर आपका नेगेटिव चार्ज था, इन दोनों के बीच की डिस्टेंस डी थी। तो एक बात बताइए, क्या यहां पर एक इलेक्ट्रिक फील्ड प्रेजेंट है इस डायरेक्शन में? क्या यहां पर एक इलेक्ट्रिक फील्ड प्रेजेंट है? सवाल का आंसर दीजिए, क्या इन दो प्लेट्स के बीच में एक इलेक्ट्रिक फील्ड प्रेजेंट है? तो हर किसी का आंसर आना चाहिए यस। क्यों? Positive charge, negative charge, equal and opposite charges है, मतलब यहां पर एक इलेक्ट्रिक फील्ड प्रेजेंट है। अब आगे मेरा सवाल है, यदि ये इलेक्ट्रिक फील्ड प्रेजेंट है तो ये यूनिफॉर्म है या नॉन यूनिफॉर्म है? This electric field is uniform और नॉन यूनिफॉर्म। तो आप बोलेंगे सर ये तो यूनिफॉर्म इलेक्ट्रिक फील्ड है, क्यों? प्लस और माइनस सीधी सीधी स्ट्रेट लाइन बन रही है, पैरेलल लाइंस बन रही हैं, और पैरेलल लाइंस बन रही है तो मतलब मैं सीधा कह सकता हूं कि यूनिफॉर्म इलेक्ट्रिक फील्ड है। मैं बोला ठीक है। नाउ यहां पर वो जो पॉइंट जहां पर हम लोग थोड़ी देर पहले पोटेंशियल की चर्चा कर रहे थे, उसी पॉइंट पर यदि मैं इलेक्ट्रिक फील्ड की चर्चा करूं तो आप बताओ मैं क्या लिखूंगा। मैंने मान लिया, देखो ये वो पॉइंट है, इसको कुछ तो भी नाम दे दो, एम दे दो। यहां पर इलेक्ट्रिक फील्ड की मुझे बात करनी है, किसकी बात करनी है? इलेक्ट्रिक फील्ड की। So just tell me what will be the value of electric field. तो आप लिखोगे sir ji electric field will be equals to sigma upon epsilon, sigma upon epsilon which can be written as sigma upon epsilon naught k, ठीक है, which can be written as sigma upon epsilon naught k. Yes और नो? आपने बोला सही बात है, लेकिन, लेकिन since electric field is uniform, electric field is uniform, then I can say that E will be equals to V by D. E will be equals to V by D, electric potential upon distance. Yes or no? Sir हाँ, लिख तो सकते हैं, और यदि लिख सकते हो तो आप लिख दोगे V by D बराबर सिग्मा अपॉन एप्सिलॉन नॉट के। बोलो लिख सकते हो? बिल्कुल लिख सकते हो। यदि आप ऐसा लिखते हो तो उसके आगे देखो, सिंस सिग्मा बराबर आपका आएगा Q upon A, so therefore you can say that V by D will be equals to Q by A upon epsilon naught into K. Yes और नो?
सही है, बिल्कुल सही है। सो आप इसे एडजस्ट कर दीजिए तो आपको मिलेगा V बाई डी बराबर Q upon A epsilon naught K। बोलो सही? यस। आगे बढ़िए, थोड़ा सा मैं अरेंजमेंट कर देता हूं इनका, तो आपको मिलेगा epsilon naught A K upon D बराबर Q बाई वी। बोलो यस और नो। अरे ये तो कहीं देखा देखा सा लग रहा है क्या? यस। क्या है ये? इट इज द capacity, जिसे हम लोग प्रीवियस लेक्चर में देख के आए हैं, मतलब C। तो यहां से मैं कह सकता हूं कि C will be equals to epsilon naught A K upon D is the C is equals to epsilon naught A K upon D is the capacity of the parallel plate capacitor. एक और प्यारा सा फॉर्मूला आपके सामने निकल के आ चुका है जिस पर अभी आपके न्यूमेरिकल्स बनेंगे, जो कि आज के लेक्चर में नहीं बनने वाले हैं, तो फिर आने वाले लेक्चर में बनेंगे। सर आज क्यों नहीं बन रहे हैं? उसके पीछे का रीजन है, मेरे को आपको सीरीज और पैरेलल कॉम्बिनेशन को भी समझाना है। यदि मैं वो चीजें नहीं समझाऊंगा तो फिर आपको बाद में परेशानी हो जाएगी, तो इसलिए मैं क्या करता हूं उसको भी साथ में ही कवर करूंगा, ताकि फिर जब मैं सवाल बनाऊं तो आपको कंफ्यूजन नहीं होना चाहिए, सर ये कहां से लगा दिया, ये एरिया आधा कर दिया तो क्या हो रहा है वगैरह वगैरह। लेकिन उससे पहले देखिए, इट इज द capacity. देखो सवाल को देखो, पॉइंट को ध्यान से सुनना। capacity लिखी गई है C बराबर epsilon naught A K upon D. एक बात बताइए, ये capacity आपने कब लिखी है? कब लिखी है? When dielectric is filled, dielectric material is present, बराबर है, when dielectric material is present तभी आपने ये वाली capacity लिखी है। यस और नो, बोलो सही बात है कि नहीं? मान के चलो यदि यहां पर एयर प्रेजेंट होती तो आप क्या करते थे? इफ एयर इज प्रेजेंट तो क्या बोलोगे? तो आप बोलोगे सर वी नो, हम लोग जानते हैं कि फॉर एयर के की जो वैल्यू होती है वन होती है, तो उस केस में हम लोग सीधा सीधा सी फॉर एयर लिख देंगे epsilon naught A upon D, epsilon naught A upon D. अरे ये तो बहुत ही आसान है, यस और नो। तो एक बात बताइए, यदि मैं इन दोनों को कंपेयर करता हूं तो ये किसके लिए capacity बन रही है? जब आपका मीडियम प्रेजेंट है। ये कब बन रही है? जब आपका मीडियम एब्सेंट है, मतलब सिर्फ एयर प्रेजेंट है, या फिर मैं कह सकता हूं इन वैक्यूम, या फिर मैं कह सकता हूं इन वैक्यूम, यस और नो। सो मैं इन दोनों को यदि कंपेयर करता हूं तो मुझे क्या रिजल्ट मिलेगा जरा बता दीजिए। तो आप बोलोगे sir C of air is epsilon naught A upon D and C of medium is epsilon naught A K upon D. On comparing both I will get C medium upon C air बराबर K। यस और नो? इन दोनों से देखिए बेटा, C of medium is what? K into C of air. तो इसका मतलब यह है कि यदि parallel plate capacitor के बीच में कोई डाइइलेक्ट्रिक मटेरियल यदि प्रेजेंट है, parallel plate capacitor के बीच में कोई डाइइलेक्ट्रिक मटेरियल यदि प्रेजेंट है, तो बेटा capacity आपकी क्या हो जाती है? इंक्रीज हो जाती है। Capacity क्या हो जाती है बेटा यहां पर आपकी? इंक्रीज हो जाती है। लेकिन capacity इंक्रीज हो रही है वो बात तो ठीक है, एक सवाल मेरे मन में कहीं तो भी कोने में चल रहा है और वो सवाल ये है, what about, what about charge and charges and charge densities. Charge और चार्ज डेंसिटीज के बारे में आपके क्या कमेंट हैं? भाई देखो, मीडियम के केस में, अ, जब मैंने मीडियम भरा है तो आपकी capacity इंक्रीज हो रही है, ये बात तय है, लेकिन ऐसा करने से कुछ और डिफरेंसेस आ रहे हैं क्या, वो भी मुझे यहीं पर पढ़ने हैं। यदि मैं उनको छोड़ जाऊंगा अभी तो फिर बाद में परेशानी होगी, तो इसलिए मैं चाहता हूं कि बेटा अभी के अभी यहां पर हम लोग क्या करते हैं, कवर करते हुए चलते हैं। ठीक है, वो क्या है वो सुनिए क्या है, देखिए ध्यान सुनना। ये देखो, यदि मेरे पास में ये पहली प्लेट, इस पर प्लस चार्ज था, ठीक है, इस पर कितना चार्ज था, प्लस चार्ज था। ये सेकंड प्लेट थी जो यहां पर थी, इस पर माइनस चार्ज था। यस और नो, बिल्कुल सही बात है। अच्छा, ये चार्जेस कितने कितने थे, ये क्यू था, ये माइनस क्यू था, यस और नो, बिल्कुल सही। ये डिस्टेंस आपकी डी थी, एरिया ए था। अब यदि मेरे पास में मीडियम प्रेजेंट होता, ध्यान सुनिए, देखो दोनों को कंपेयर करिए, दोनों को कंपेयर करिए फटाफट। इस पर plus charge as it is. एक काम करता हूं, सुनिए जरा, ये जो प्लस है मैं इसको अंदर बना रहा हूं, ठीक है, हालांकि आप समझदार हैं अभी कि ये, ये साइड का चार्ज है और इस पर जो माइनस मैं यहां पर बना रहा हूं वो कौन सी साइड का चार्ज है, इस प्लेट के ये वाली साइड पर। ध्यान सुनो मैं क्या बोल रहा हूं, ये जो प्लस चार्ज है ये प्लेट के ये वाली साइड का है और ये जो माइनस है वो प्लेट के ए वाली साइड है। मतलब ये आपकी जो P1 प्लेट थी और ये जो आपकी P2 प्लेट थी, उन्हीं के बीच की बात चल रही है। और मैंने क्या कर दिया, यहां पर आपका एक डाई इलेक्ट्रिक मटेरियल भर दिया है। तो इससे क्या फर्क पड़ रहा है वो हम लोगों को सीखना है। तो उसको सीखने के लिए जरा ध्यान से देखिए क्या कर सकता हूं मैं। मैं आपको फिर से पुरानी बातों को रिकॉल करवाता हूं। वो ये है कि यदि इस चार्ज, इस प्लेट पर पॉजिटिव चार्ज है, इस प्लेट पर नेगेटिव चार्ज है, तो यहां पर आपका एक इलेक्ट्रिक फील्ड आ चुका है और ये इलेक्ट्रिक फील्ड है बेटा आपका यूनिफॉर्म इलेक्ट्रिक फील्ड, यस और नो। और ये आपका क्या है, ये है आपका डाई इलेक्ट्रिक मटेरियल जिसका डाई इलेक्ट्रिक कांस्टेंट के है, और इस डाई इलेक्ट्रिक कांस्टेंट वाले मटेरियल को हमने एक यूनिफॉर्म इलेक्ट्रिक फील्ड के अंदर में रख दिया है। अरे ऐसा ही किया है कि नहीं किया है? आपने बोला बिल्कुल सही है। अच्छा एक बात बताओ, ये पोलार मटेरियल है या नॉन पोलार मटेरियल है, इससे कोई फर्क पड़ेगा क्या? नो, कुछ फर्क नहीं पड़ेगा। क्यों? क्योंकि चाहे पोलार मटेरियल हो चाहे नॉन पोलार मटेरियल हो, इसके अंदर में अब चार्जेस इंड्यूस होने लग जाते हैं। बेसिकली जो डायइलेक्ट्रिक मटेरियल होते हैं वो कुछ इस प्रकार से होते हैं कि वो बिना कंडक्ट हुए, बिना कंडक्टिंग नेचर के भी इलेक्ट्रिक फील्ड को क्या करते हैं, पास करा देते हैं। बेसिकली वही कहानी हो रही है। तो यहां पर क्या होगा, इस डाई इलेक्ट्रिक मटेरियल के ये वाले साइड में आपके नेगेटिव चार्जेस इंड्यूस होने लगेंगे और ये साइड में पॉजिटिव चार्जेस इंड्यूस होने लगेंगे। बोलो लगेंगे या नहीं लगेंगे? देखो जो मैं स्टेटमेंट बोल रहा हूं ना, उनको आप चाहें तो नोट डाउन कर सकते हैं। उसका प्लस पॉइंट आपको ये मिलेगा कि जब आप रिकॉल करेंगे, जब आप रिवाइज करेंगे ना, देखो ये डायग्राम बनाने से आप नहीं लिख पाओगे, लेकिन जो मैं स्टेटमेंट बोल रहा हूं एक एक करते हुए स्टेटमेंट, हालांकि मैंने बहुत सारे स्टेटमेंट लिखे भी हैं ताकि आप उसे प्रॉपरली कर सकें, लेकिन मान के चलो जिन्होंने नहीं लिखा है उनके लिए क्या हो जाएगा, थोड़ा सा आसानी हो जाएगा। ठीक है, मैंने क्या बोला, अब सुनिए। जैसे ही आपने डायइलेक्ट्रिक मटेरियल रखा है यूनिफॉर्म इलेक्ट्रिक फील्ड में, तो इस पे बेटा चार्जेस इंड्यूस होंगे। यदि चार्जेस इंड्यूस हुए हैं तो जनरली मैंने ये माना है कि भैया ये जो डायइलेक्ट्रिक मटेरियल पूरा कंप्लीटली फिल्ड है, तो उस पर चार्जेस इंड्यूस होने के कारण एक इंड्यूस चार्ज डेंसिटी भी आएगी। आएगी या नहीं आएगी? बोलो आएगी या नहीं आएगी? तो आपने बोला सर सही बात है। अब मेरा सवाल यह है कि कितनी चार्ज डेंसिटी यहां पर इंड्यूस हुई है, मतलब मेरा एक सवाल है आप लोगों से इंड्यूस्ड चार्ज डेंसिटी के बारे में, ये सवाल है। और मैं आपको बता दूं इसका जो भी फॉर्मूला आएगा ना अभी आपके सामने, उसको आपको एज इट इज याद रखना है, उसको आपको एज इट इज याद रखना है। तो कैसे शुरुआत करूं, कैसे शुरुआत करूं, कैसे शुरुआत करूं, ये मेरे सामने पॉइंट है। तो मैंने बोला कि भैया देखो, जो हमारे पास में जब एयर भरा था तो मैंने मान लिया इसका चार्ज डेंसिटी सिग्मा है, तो बेटा इसकी माइनस सिग्मा हो जाएगी। भाई सिग्मा क्या है आपका? सिग्मा तो है आपका जब आपका चार्ज डेंसिटी है, जब आपका कुछ भी प्रेजेंट नहीं है, मतलब डायइलेक्ट्रिक मटेरियल नहीं भरा है तो चार्ज डेंसिटी सिग्मा है। और सिग्मा कितना है? क्यू अपॉन ए, यदि मैं सिर्फ मैग्नीट्यूड वाइज कंसीडर करूं। लेकिन जब आपने डायइलेक्ट्रिक मटेरियल भर दिया है तो मैं ये कहूंगा कि भैया कि when dielectric material is filled, when dielectric material is filled, तो उस केस में होगा ये कि some charges will be induced, some charges will be induced, yes और नो, बोलो होंगे या नहीं होंगे? तो आपने बोला सही बात है। अब यही प्रॉब्लम है कि इस से-, अ, जो चार्जेस इंड्यूस होंगे तो इसके कारण मैंने माना लेट से कि जो इंड्यूस्ड चार्ज डेंसिटी है, इंड्यूस्ड चार्ज डेंसिटी है, वो इंड्यूस्ड चार्ज डेंसिटी को मैंने मान लिया लेट से सिग्मा आई। कितना मान लिया? सिग्मा आई। तो जरा ध्यान से देखिए यहां पर, और वो क्या पॉइंट है वो समझिए। देखो ये सिग्मा था, तो यदि इस पर इक्वल उतना ही चार्ज आएगा तो क्या ये माइनस सिग्मा आई नहीं होना चाहिए क्या? यस और नो। सिमिलरली जब ये माइनस सिग्मा था तो यहां पर प्लस सिग्मा आई होगा या नहीं होगा? बराबर है। तो मैं किसी भी एक वाली साइड को कंसीडर कर लेता हूं, मान के चलो मैं सिर्फ इसको स्टडी कर रहा हूं, ठीक है। तो एक बात बताइए, वो ये है कि भैया नेट चार्ज डेंसिटी कितनी हो जाएगी? नेट चार्ज डेंसिटी बोलो क्या हो जाएगी? तो आप इसे लिख सकते हैं सिग्मा नेट बराबर सिग्मा माइनस सिग्मा आई। लेकिन सवाल तो वही अटक गया, ये सिग्मा आई ही तो मुझे चाहिए था, इसका तो मैं कुछ कर ही नहीं पाया। भैया यही मेरा सवाल था कि नहीं था? देखो किधर गया, मैंने सवाल लिखा था इंड्यूस चार्ज डेंसिटी कितनी आ रही है, वो सवाल था, उसका आंसर मिला क्या मुझे? अभी तक तो कुछ नहीं मिला। तो फिर मैं कैसे करूंगा और किस प्रकार से शुरुआत कर सकता हूं, तो हम लोग उसको देखते हैं। शुरुआत करने के लिए देखो शुरुआत कैसे करी जाएगी बताओ पहले। जब मटेरियल नहीं भरा था तब, और मटेरियल भर दिया तब, किन चीजों में परिवर्तन आया है वहां से मैं शुरुआत करूंगा। तो मैंने बोला कि भैया पहला पॉइंट, पहला पॉइंट आपका when dielectric material is absent, when dielectric material is absent, तो उस केस में आपका इलेक्ट्रिक फील्ड जो मैंने लिया है उसे मैंने, अ, ई नॉट मान लिया है, और ये ई नॉट कितना लिखा जाएगा बताओ? तो आप लिखोगे सिग्मा अपॉन एप्सिलॉन नॉट। बोलो लिखोगे या नहीं लिखोगे? तो आपने बोला सही बात है। और सिग्मा कितना है बेटा? सिग्मा आपका क्यू अपॉन ए है, तो आप इसे लिख सकते हो Q upon epsilon naught A. बोलो यस और no. This is the electric field intensity in between, वो जो पॉइंट हम लोग कंसीडर करते हुए चल रहे थे वहां पर इलेक्ट्रिक फील्ड की वैल्यू है। कब? जब डायइलेक्ट्रिक मटेरियल इज एब्सेंट, मतलब मैं कह सकता हूं इन द इन एयर, यस और नो। तो आपने बोला बिल्कुल सही है। अब आगे बढ़ते हैं, सेकंड केस।
अब मैंने डाइइलेक्ट्रिक मटेरियल भर दिया, अब मैंने डाइइलेक्ट्रिक मटेरियल भर दिया है, तो उस केस में आपका जो इलेक्ट्रिक फील्ड आएगा वो कितना आएगा? Electric field when dielectric material is completely filled. एक बात को ध्यान रखना, हम लोग यहां पर जो बात कर रहे हैं वो कंप्लीटली फिल्ड के लिए बात कर रहे हैं, पूरी तरह से भर देने के पश्चात ही बात कर रहे हैं, तो उसे मैं नाम दे देता हूं E, and that will be sigma net upon epsilon naught. अब कई लोग बोलेंगे सर सिग्मा नेट के बाद में एप्सिलॉन नॉट क्यों आया? बेटा उसे हम लोग सिग्मा में कंसीडर कर रहे हैं, इसलिए इसको एप्सिलॉन नॉट ही चला रहे हैं। सो, ये आपका आगे बन जाएगा सिग्मा माइनस का sigma I upon epsilon naught. मैं मतलब सही बात है। थोड़ा सा अब आगे बढ़िए, और आगे बढ़ने के पश्चात मेरे पास में यहां पर आ, सिग्मा की जगह मैं क्यू अपॉन ए लिख रहा हूं। देखो सिग्मा बराबर यदि क्यू अपॉन ए है तो सिग्मा आई बराबर क्यू आई अपॉन ए होगा कि नहीं होगा? सिग्मा क्यू अपॉन ए तो sigma I Q I upon A. तो बेटा इस बेसिस पर मैं इलेक्ट्रिक फील्ड लिख सकता हूं चाहिए तो, अदरवाइज मैं काम चलाऊंगा इससे, वो लिख सकता हूं Q minus Q I upon epsilon naught A. ठीक है, बोलो सही है या गलत है? आपने बोला सही है। चलो तो ये एक इलेक्ट्रिक फील्ड के फॉर्मूले आ रहे हैं, देखो इनको ध्यान देखना, इन पर मैं काम करूंगा अभी, लेकिन काम करने से पहले जरा देखिए क्या सर आज का लेक्चर तो बहुत कॉम्प्लिकेटेड लग रहा है। देखो मैं आपको एक बात बताऊं, लेक्चर थोड़ा सा यहाँ पे कॉम्प्लिकेशन लग सकती है, लेकिन जब फाइनल आपके पास में फॉर्मूला आएगा ना तो वो फॉर्मूला इतना आसान रहेगा कि आप बोलेंगे अरे ये रिजल्ट याद कर लेते बहुत ही अच्छा काम हो जाएगा। तो मैं बोलूंगा वही करना भी है आपको। देखो अब मैं कहानी को आगे बढ़ा रहा हूं, कहानी को आगे बढ़ाने से पहले एक बार फिर से रिकॉल कर लीजिए। फिर से मैंने कहां पर से शुरुआत करी थी, दो मेटल की प्लेट थी, मतलब वो parallel plate capacitor जो बना उसमें जब डायइलेक्ट्रिक मटेरियल नहीं भरा तो मैंने इलेक्ट्रिक फील्ड लिखा, बराबर है, और जब मटेरियल भर दिया तो भी मैंने इलेक्ट्रिक फील्ड लिखा। और दोनों को करने के बाद में एक पॉइंट मेरे दिमाग में आता है कि यार यदि मैं डायइलेक्ट्रिक फील्ड भर दिया, सॉरी डायइलेक्ट्रिक मटेरियल भर दिया तो इलेक्ट्रिक फील्ड तो चेंज होना चाहिए, होना चाहिए या नहीं होना चाहिए? सर कैसे माने? तो बेटा देखो मैं यहां पर बता रहा हूं, एक क्यू चार्ज के कारण आर डिस्टेंस पर electric field in presence of air आप लिखोगे one upon four pi epsilon naught Q upon R square. And यदि मीडियम भर दिया है तो मीडियम के केस में मैं जानता हूं कि बेटा एप्सिलॉन नॉट को मैं रिप्लेस कर देता हूं किससे, epsilon naught into K Q upon R square. So इसका मतलब यार ई मीडियम बराबर तो आपका ई एयर अपॉन के होता है, यस और नो? तो इसका मतलब मैं बिल्कुल सही चल रहा हूं। तो E will be equals to E naught upon K। क्यों? क्योंकि मैंने देखो एयर वाला जो है उसको ई नॉट माना है ना कि नहीं माना है?
देखो ई नॉट माना है तो E naught sigma upon epsilon naught Q upon epsilon naught E, तो ई नॉट माना है तो मैं उसी को ई नॉट लिख रहा हूं। तो यार ये जल्दी सरकता और नहीं है, हाँ, तो E will be equals to E naught upon K, इसमें मुझे कोई परेशानी नहीं होनी चाहिए। लेकिन, लेकिन जो मेरा ई नॉट है वो मेरा सिग्मा अपॉन एप्सिलॉन नॉट है, तो इसको आगे मैं के लिख देता हूं। बोलो सही है। This is the electric field when the medium is present, तो कितना सिग्मा अपॉन एप्सिलॉन नॉट के, और this is also my electric field when medium is present, तो ये है आपके पास में sigma I, sigma upon sigma I upon epsilon naught. तो बेटा इसको जरा यहां पर लेके चलता हूं मैं, तो क्या हो जाएगा जरा देखिए, सिग्मा अपॉन एप्सिलॉन नॉट के बराबर sigma minus sigma I upon क्या था यहां पर एप्सिलॉन नॉट। जरा क्रॉस मल्टीप्लाई करिए बेटा, तो ये इधर में आएगा, या एप्सिलॉन नॉट से एप्सिलॉन नॉट काट दीजिए, सिग्मा बराबर आएगा sigma K minus sigma I into K. Left right adjust कीजिए तो sigma I into K will be equals to sigma K minus sigma. कुछ तो भी गड़बड़ी कर रहा हूं क्या? चलो देखते हैं, आगे देखेंगे तभी पता लगेगा। सो यहां तक मैं पहुंच चुका हूं और वो कितना आ चुका है जरा देखिए। अरे यार एक सेकंड ना, सिग्मा आई के बराबर सिग्मा के माइनस का सिग्मा, सिग्मा कॉमन, ओके सही, <clears throat> सिग्मा आई के बराबर सिग्मा के माइनस सिग्मा। सो बेटा के से यदि मैं डिवाइड करता हूं तो sigma I will be equals to sigma upon K minus, sorry, sigma minus sigma upon K. Take the sigma common, तो बेटा सिग्मा आई का फॉर्मूला आएगा sigma one minus one by K, that's it. ये है स्टैंडर्ड रिजल्ट जो आपको याद रखना है, ये है वो आपका स्टैंडर्ड रिजल्ट जो आपको याद रखना है, जिस पर डायरेक्टली सवाल बनता है। सवाल क्या बनता है भैया? सिग्मा चार्ज डेंसिटी पर क्या फर्क पड़ता है व्हेन अ मटेरियल इज इंट्रोड्यूस्ड। तो बेटा आप आंसर लिख सकते हैं के की वैल्यू देगा वन माइनस, जो भी आंसर दोगे तो वो छोटा आएगा, मतलब क्या हो रहा है, charge density will be what, decrease, है ना, डिक्रीज होगी ना। जैसे one minus one by two तो सिग्मा बाई टू रह गई यदि के की वैल्यू टू है, थ्री है तो one minus one by three मतलब टू बाई थ्री होगी तो टू सिग्मा बाई थ्री होगी, तो, अ, इंड्यूस चार्ज डेंसिटी जो है वो सिग्मा के कंपैरिजन में क्या आएगी, कम आएगी। तो ओवरऑल जो सिग्मा नेट है वो भी आपका क्या हो जाएगा, कम ही होने वाला है। यस और नो बोलो, समझ में आ रहा है यहां तक का?
अब देखो फाइनली मैं कुछ स्टूडेंट्स के लिए बोल दूं, रिजल्ट याद रखना है। कई हो सकता है कि आपको समझने में थोड़ी सी परेशानी हुई हो, लेकिन यदि परेशानी हुई भी है तो भी फाइनली मैं यही बोलूंगा, यदि सवाल बना तो यही बनेगा, अदरवाइज जो छोटे मोटे से थियोरेटिकल क्वेश्चन थे उनको मैंने पॉइंट वाइज आपको बताया है कि जब डायइलेक्ट्रिक मटेरियल भरा, भरा तो capacity इंक्रीज हुई है, इंड्यूस्ड चार्ज डेंसिटी आपकी आती है जो कि सिग्मा से कम होती है, सिग्मा नेट भी आपका कम होगा। ये सारी बेसिक बेसिक जो छोटे छोटे सवाल थे थियोरेटिकल उनको मैं यहां पर कवर कर चुका हूं, ठीक है। अब कुछ और बातें करें क्या हम लोग? यस, करने तो पड़ेंगी। और वो क्या है कि आ, हमारे पास में एक पॉइंट आता है, उसे बोलते हैं आ, क्या बोलते हैं इसको, इतना करने के बाद में सिग्मा आई बराबर sigma one minus one by K करने के बाद में मेरा आगे का पॉइंट क्या था? हाँ, चार्जेस से रिलेटेड। किससे रिलेटेड था? चार्जेस से रिलेटेड था। और वो पॉइंट कुछ इस प्रकार से है मेरे पास में कि एक बात बताइए, मटेरियल भरा या नहीं भरा, चार्जेस पर कोई फर्क पड़ेगा क्या? सर फर्क तो पड़ना चाहिए, फर्क तो पड़ना चाहिए सर। क्यों फर्क पड़ना चाहिए? तो सर उसका रीजन ये है कि यदि आपने डायइलेक्ट्रिक मटेरियल भरा है तो वहां पर चार्जेस इंड्यूस हुए थे, और यदि चार्जेस इंड्यूस हुए थे तो फिर फर्क तो पड़ना चाहिए, क्योंकि चार्ज डेंसिटी पर तो फर्क पड़ते हुए आपने दिखा दिया है, लेकिन क्या चार्जेस पर फर्क पड़ेगा या नहीं पड़ेगा इसको हम लोग कैसे पकड़ें और किस प्रकार से हम लोग कंसीडर करें? बोला यार ये तो एक लाजमी वाजिब सा सवाल है। फिर से सोचिए, क्वेश्चन लिखता हूं मैं पहले। When dielectric material, when dielectric material is filled between plates, when dielectric material is filled between plates, then effect on charge, effect on charge ये आपको एनालाइज करना है फटाफट से। बताओ क्या कर सकता हूं मैं? तो आप बोलेंगे सर देखो फटाफट छोटा छोटा सा बनाता हूं, ये ये ये, इस पर क्यू चार्ज, इस पर माइनस क्यू चार्ज, ये plus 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 minus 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 minus, ठीक है। कब? जब डायइलेक्ट्रिक मटेरियल नहीं था। फिर मैंने क्या बोला कि सर अब देखो यहां पर मेरी ये प्लेट्स हो गई, इनके बीच में मेरे को एक डायइलेक्ट्रिक मटेरियल भरना है, तो ये मैंने यहां पर भर दिया। बोलो सही है? बिल्कुल सही है। अब यहां पर देखो पहले इस पर ये plus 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 charge था, इस पर minus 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 charge था, लेकिन एक बात देखिए यहां पर माइनस चार्ज इंड्यूस हुआ है और यहां पर प्लस चार्ज इंड्यूस हुआ है, लेकिन यार ये तो नेट चार्ज जीरो ही होगा कि नहीं होगा? भाई इंड्यूस हुआ तो क्या हुआ, उतना तो वही रहने वाला है। यस और नो? मतलब सही बात है सर, मतलब इस पे तो कोई फर्क नहीं पड़ेगा। यस, कोई फर्क नहीं पड़ेगा। अच्छा कोई फर्क नहीं पड़ेगा तो फिर हमें आगे पढ़ने की जरूरत है ही नहीं। हालांकि मैं कुछ चीजें यदि आपको बताने की कोशिश करूं तो वो ये है कि फर्क भले ही नहीं पड़ रहा है लेकिन capacity पर तो फर्क पड़ रहा है, चार्जेस पर कोई फर्क नहीं है, no difference on charge but but capacity is different, but capacity is different. इसका जवाब क्या करूंगा मैं, इसका क्या करूं, capacity डिफरेंस। ये तो अटक गई, अटक गई गाड़ी, नहीं अटकेगी। जरा ध्यान से सुनिए कैसे कि सर जी Q बराबर है आपका C इंटू we, बराबर है, मतलब सही बात है। तो मैं क्या बोलता हूं, इन एयर इसे मान लिया Q नॉट, तो ये लिखा जाएगा C naught into V naught, बोलो सही है। आगे यदि मैं लिखता हूं तो Q नॉट बराबर C नॉट इंटू वी को क्या लिख सकता हूं बेटा, V बाई डी का मतलब E होता है, V बाई डी का मतलब E होता है, तो V को लिखा जा सकता है E नॉट इंटू डी, बराबर है। सो आपका Q नॉट का आंसर आ रहा है C नॉट E नॉट और D, कब, इन एयर। और व्हाट अबाउट इन मीडियम, तो आप लिखोगे in medium Q naught as it is, क्यों, चार्ज पे तो कोई फर्क नहीं पड़ेगा, लेकिन you will have to write C D into V D, बोलो यस और sorry, C M medium into V M medium, बोलो सही है, बिल्कुल सही है। अच्छा आगे जरा बढ़ता हूं, तो क्या मैं Q नॉट को लिख सकता हूं सी एम को और वी एम को लिखने से पहले C M E M into D, बोलो सही है कि नहीं, C M E M into D. C क्या है, मीडियम में capacity, ई क्या है, मीडियम में इलेक्ट्रिक फील्ड, डी क्या है, वो दो प्लेट्स के बीच की डिस्टेंस। बोलो यस और नो। आपने बोला सर यहां तक की कहानी भी थोड़ी थोड़ी सी समझ में आ रही है, लेकिन कर क्या रहे हो वो फाइनली हमें पता नहीं चल रहा है। देखो मैं जो आपको सवाल बता रहा था ना, वही सवाल चल रहे हैं, what will be the effect on charge, तो मैंने बोला चार्ज पे तो कोई फर्क नहीं पड़ेगा, लेकिन capacity इज डिफरेंट। वो डिफरेंट capacity पर मैं आगे बढ़ रहा हूं कि वो डिफरेंट capacity इस तरह से कैसे निकाली जा सकती है। तो भैया देखो मैं इसे और इसे आपस में कंपेयर कर सकता हूं, क्योंकि मुझे मालूम है चार्ज दोनों ही केसेस में क्या है, सेम है। और यदि ऐसा है तो भैया मैं लिखूंगा इसे C naught E naught D बराबर C M E M D. Yes okay. यहां से देखिए डी से तो डी कट जाएगा और आप लिखोगे सी मीडियम बराबर C air into E air upon E medium. बोलो यस और नो। ध्यान से देखिए, सी मीडियम बराबर C naught E naught upon E medium. थोड़ा सा और इलेबोरेट करने की कोशिश करता हूं तो इसे लिखूंगा सी मीडियम बराबर C air into E air upon E medium. और यहां पर आप एक चीज पढ़ के आए हैं, वो क्या पढ़ के आए हैं बेटा बताओ? सी मीडियम बराबर सी एयर इंटू के, यस और नो? तो इसका मतलब ये है आपके पास में डाई इलेक्ट्रिक कांस्टेंट का एक फॉर्मूला निकल के आ रहा है। के का मतलब डाई इलेक्ट्रिक कांस्टेंट को डिफाइन किया जाता है ratio of electric field in air to the ratio of electric field in medium and nothing else, yes और नो? बस ये एक फॉर्मूला यहां पर रिलेट करवा रहा हूं। मतलब देखो क्या होता है ना, कई बार आपको ऐसे भी चीजें पूछी जाती हैं तो उनके आंसर्स आपको करते आने चाहिए, अन्यथा प्रॉब्लम में अटक जाओगे। ठीक है, अच्छा वो डिफरेंट वाला जो कॉन्सेप्ट है वो क्लियर हो गया सर? खिचड़ी पक गई, एक बार रिकॉल करवा दीजिए फास्ट फॉरवर्ड में ताकि हम लोग समझ पाए। तो फास्ट फॉरवर्ड में एक रिवीजन ताकि मैं आपको चीजों को बता सकूं फिर से एक बार ध्यान से सुनिए क्या है। आ, हम लोगों ने parallel plate capacitor शुरुआत किया, प्लेट लगाई और उसमें मैंने बोला कि पहली एक प्लेट P1 ले ली जिसका एरिया A है, उसको चार्ज Q दिया। उसके बाद में मैंने दूसरी एक प्लेट रखी, सॉरी उसको रखने से पहले इसका charge Q, area A, potential V, capacity C1 मानी। मैंने दूसरी एक प्लेट ली जिसका नाम P2 दिया, इसको मैंने इसके पास में रखा, कितनी डिस्टेंस पर, डी डिस्टेंस पर रखा, तो जैसे ही रखा तो इस पर इधर में माइनस चार्ज, इधर में प्लस चार्ज इंड्यूस हो गए। फिर मैंने इसको आ, बोला कि भैया इसके कारण अब यहां पर वो जो पॉइंट था जिस पर पोटेंशियल V माना था, तो अब देखो माइनस क्यू के कारण भी माइनस कुछ पोटेंशियल आएगा, इसे मैंने V1 नाम दिया। नेट पोटेंशियल की बात करी तो बेटा V plus minus V one, V minus V one आ गया। Capacity C2 will be equal to Q upon V minus का V1। सो मैंने यहां पर देखा कि भैया capacity इंक्रीज हो गई है, लेकिन मेरे सामने सवाल है कि ये जो capacity है वो आखिर है कितनी। तो वही मैंने सवाल को यहां पर लिखा, इस सवाल का आंसर ढूंढने में निकला तो मैंने क्या बोला, दो प्लेट्स ले ली, उसके बीच में एक डायइलेक्ट्रिक मीडियम ले लिया, फिर मैंने इसको कंप्लीटली फिल कर दिया, इसका कांस्टेंट डायइलेक्ट्रिक कांस्टेंट के है। मैंने यहां पर बस चीजें बताई हैं जो इलेक्ट्रिक चार्जेस एंड फील्ड में ऑलरेडी हम लोग पढ़ चुके हैं। इसके पश्चात यहां पर E बराबर सिग्मा अपॉन एप्सिलॉन नॉट, ये सब चीजें करी और लास्ट में मेरे पास में फॉर्मूला निकल के आ गया कि यदि एयर है तो C बराबर epsilon naught A upon D आएगा और मीडियम है तो sigma epsilon sorry epsilon naught A K upon D आएगा। तो ये दोनों को कंपेयर किया तो बेटा C ऑफ मीडियम जो निकल के आता है वो निकल के आता है K इंटू सी एयर। इसका मतलब ये है कि Capacity जो है वो डायइलेक्ट्रिक मटेरियल फिल करने से बढ़ जाती है। नाउ फिर मेरे मन में एक सवाल आया कि भैया चार्जेज और चार्ज डेंसिटीज का क्या, तो भैया हम लोगों ने आगे बढ़ा और पहले सिग्मा माइनस सिग्मा लिया, फिर सिग्मा के बाजू में देखो डायइलेक्ट्रिक मटेरियल भरने के कारण यहां पर माइनस सिग्मा आई और यहां पर सिग्मा आई, चार्जेस इंड्यूस हो रहे हैं। ठीक है, तो हमने एक प्लेट को कंसीडर करते हुए आगे बढ़ रहे हैं, तो इंड्यूस चार्ज डेंसिटी का सवाल पहले मेरे मन में आया, चार्जेस का आंसर मैं बाद में ढूंढूंगा। तो मैंने बोला भैया कि लेट से डायइलेक्ट्रिक मटेरियल जो भरा है उसके कारण कुछ चार्जेज इंड्यूस होंगे, तो मैंने इंड्यूस चार्ज डेंसिटी को सिग्मा आई मान लिया, net charge density sigma net बराबर सिग्मा माइनस सिग्मा आई माना। मेरे सामने सवाल था वो सिग्मा आई कैसे आएगी और कितनी आएगी, उस सवाल का आंसर ढूंढते हुए मैं यहाँ पर चला और इसका फाइनल रिजल्ट जो निकल के आया है वो यहाँ पर है। कहाँ गया? सिग्मा आई बराबर सिग्मा वन माइनस का वन बाई के। वेरी इंपॉर्टेंट रिजल्ट। सवाल बना तो हो सकता है डायरेक्टली इसी टॉपिक पर सीधा सीधा स्ट्रेट फॉरवर्ड क्वेश्चन आपको मिल सकता है। आगे बढ़ा मैं, फिर आगे बढ़ने पर मैंने बोला when dielectric material is filled between plates then the effect on charges, क्योंकि चार्ज डेंसिटी का मैं आंसर दे चुका हूँ लेकिन चार्जेस का आंसर नहीं दिया, तो चार्जेस का आंसर निकाला और वो बोला कि नो डिफरेंस ऑन चार्ज, लेकिन capacity is different. वो capacity को मैंने रिलेट किया यहाँ पर सीडी और सीएम से, तो वो चीजें मैं ऑलरेडी कर चुका हूँ। इसको बस एक और तरीके से मैंने यहाँ पर क्या कर दिया, आपके सामने आ, रिलेट करके दिखाया है। आगे बढ़ के हम लोग एनर्जी पर चर्चा करेंगे, ठीक है। सो हेडिंग डाल लीजिए बेटा यहां पर, और हेडिंग रहेगी आपकी एनर्जी ऑफ charged capacitor, ठीक है। एक्चुअली क्या है, एनर्जी ऑफ चार्ज capacitor मैं पहले ले लूं, ले लेता हूं पहले, ताकि क्या है ना, एक छोटा सा टॉपिक है, बीच में यदि कहीं आ, परेशानी का सबब ना बन जाए, इसलिए मैं इस टॉपिक को यहां पर बीच में ही लेके खत्म कर देता हूं, ठीक है। हालांकि मुझे series और पैरेलल में capacitor के बारे में चर्चा करनी है, लेकिन उस चर्चा को कंटिन्यू करने से पहले मैं यहां पर आपको क्या बोलते हैं, चार्ज के सॉरी एनर्जी के बारे में बात करते हैं। मतलब देखो बेसिकली क्या है कि जब आप capacitor को चार्ज कर रहे होंगे तो you will have to do some work और नॉट। पहले तो ये बताओ, you will will you you will have to do work और नॉट। क्यों सर, क्यों काम करना है, why to do some work? ये देखो सिंपल सी बात है, हम लोग पोटेंशियल एनर्जी का कॉन्सेप्ट पढ़ के आए इसी चैप्टर में, तो हमने क्या किया था, जब किसी एक चार्ज को रख देते हैं, ठीक है, तो कोई दिक्कत नहीं है, लेकिन जब किसी दूसरे चार्ज को लाते हैं, जब किसी दूसरे चार्ज को लाते हैं तो वहां पर दो चार्जेस का एक सिस्टम बनता है, ठीक है। अब मान चलो पहला चार्ज क्यू है तो दूसरा चार्ज भी यदि प्लस क्यू लेके आ रहे हो तो पहला वाला जो चार्ज पहले से जो वहां पर बैठा हुआ था वो इस <coughs> आने वाले चार्ज का क्या करता है, अपोज करता है। आने वाले चार्ज का क्या करता है, अपोज करता है। और जब ये अपोज करता है, जब ये अपोज करता है तो यहां पर you will have to do some work so that you can put that charge on the system या इन द सिस्टम, ठीक है। बात समझ में आ रही है भाई? देखो मैंने क्या बोला कि मान के चलो कहीं पर आपके पास में एक प्लस क्यू चार्ज है, ठीक है, मान के चलो इसी मेटल प्लेट की यहां पर हम लोग बात कर रहे थे, इस पर एक प्लस क्यू चार्ज मैंने एक दे दिया। अब यदि आपने इस पर एक और प्लस क्यू देना है तो बेटा ये तो इसका अपोज करेगा, तो भैया लेकिन आपने तो इसे जबरदस्ती यहां पर डालना ही डालना है, तो you will have to do some work और नॉट। तो yes, so whatever work will be done by you will be stored in the form of energy of the capacitor. So वही यहां पर हेडिंग डल रही है, energy of a charged capacitor, energy of a charged capacitor. अब देखो ये वाला टॉपिक बहुत ही आसान है, कोई इसमें परेशानी नहीं होगी, बिल्कुल डरने की जरूरत नहीं है। यस और नो? तो मैंने बोला ठीक है, अब कैसे करते हैं जरा देखते हैं हम लोग, फटाफट फटाफट डेरिवेशन देखेंगे, कोई ज्यादा लंबी चौड़ी कहानी है नहीं इसकी। मान के चलो जो हमारी इंसुलेटेड प्लेट थी, हमारी प्लेट इंसुलेटेड थी या नहीं थी? कौन सी सर, कौन सी प्लेट? अरे भैया देखो ये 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 मैंने पहली प्लेट P1 से शुरुआत करी थी, इसका ये वाला एरिया इंसुलेटेड था और इस पर जो चार्ज था वो मेरे पास में Q चार्ज था, और यहां पर एक पोटेंशियल की भी मैंने बात करी थी और वो पोटेंशियल मेरा V था। यस और नो? तो मैंने बिल्कुल सही बोला। तो इसका मतलब इसकी जो capacity थी वो capacity थी आपके पास में C। यस और नो? लेकिन मैं जो कहानी पढ़ रहा हूं, जो हेडिंग डाल रहा हूं, वो डाल रहा हूं चार्ज capacitor की, बराबर है। तो ये जो चार्ज capacitor की जब कहानी बोल रहे हैं तो मैंने क्या बोला कि लेट से, लेट से charge on capacitor, charge on capacitor is Q, its potential V और capacity is C. सो मैं कह सकता हूं क्या, Q बराबर CV, तो V बराबर Q बाई C। यस और नो? तो आपने बोला ठीक है सर जी, ये वाली बात तो हम लोग मान भी लेंगे, छोटी छोटी सी बातें उतनी तो हम लोग मान लेते हैं आपकी, ज्यादा जब टेढ़ी वाली बातें करते हो तभी हम लोग सवाल पूछते हैं, लेकिन इस समय ये वाली बात को हम मान लेते हैं, मतलब चलो ठीक है भैया इतनी तो बात मान लो। अब एक बात बताओ, जब ये Q चार्ज है ये तो फाइनल सिचुएशन है, और C क्या है, फाइनल capacity की बात कर रहे हैं। अब C is the capacity, और capacity यदि आपने ध्यान दिया हो तो मैंने बोला था capacity is the absolute property which depends on the shape and size. क्या वो इस चार्ज पर डिपेंड करेगी? नहीं। क्या वो इस पोटेंशियल पर डिपेंड करेगी? नहीं। मतलब capacity C is fix, so you can say that C is always the, uh, Q into V, C बराबर क्यू वी। देखो एक्चुअली क्या है ना, मेरे को भी V बराबर Q बाई C जल्दी याद नहीं रहता, मैं Q बराबर, सॉरी uh, मैंने उल्टा लिख दिया, सॉरी, uh, मेरे को भी Q बराबर CV इसी फॉर्मेट में याद रहता है। तो C बराबर will be equals to V by Q। अरे यार उल्टा उल्टा सब हो रहा है क्या, क्या चक्कर है?
कुछ तो भी गड़बड़ी कर रहा हूं मैं। C बराबर, ओए मैं ही लिखते समय गड़बड़ी कर रहा हूं और कुछ नहीं है, ज्यादा लंबा लेक्चर नहीं हुआ है लेकिन फिर भी ऐसा क्यों कर रहा हूं मैं। तो C will be equals to Q by V, हाँ सही है, C बराबर Q by V। Capacity is the ratio of charge to the potential, ये बात भी मैं जानता हूं, लेकिन capacity is the absolute property, capacity is the absolute property जो इस चार्ज और पोटेंशियल पर तो डिपेंड नहीं करेगी। लेकिन ये जो मैंने कहानी बनाई है, ये कहानी है उस चार्ज capacitor की जिस पर टोटल चार्ज क्यू आ चुका है और जहां पर हम पोटेंशियल की बात कर रहे हैं वो वी है। अच्छा मैं एक बात और बताऊं, कई लोग है ना अभी भी सर खुजला रहे होंगे, सर एक पे प्लस क्यू चार्ज, एक पे माइनस क्यू चार्ज है तो नेट चार्ज तो जीरो होना चाहिए ना, ऐसा सोच रहे हैं क्या कई लोग? ऐसा यदि सोच रहे हैं तो मैं आपको बता दूं बेटा, जब capacitor के केस में हम लोग सिर्फ और सिर्फ एक ही प्लेट के चार्ज को कंसीडर करते हैं, क्योंकि दोनों पर इक्वल एंड अपोजिट चार्ज ही आता है जो हम लोग यहां पर पढ़ रहे हैं। जैसे हम लोग टॉर्क लिखते समय कैसे फोर्स इनटू परपेंडिकुलर डिस्टेंस, तो फोर्स एनी वन फोर्स, कोई भी एक ही फोर्स की बात कर रहे होते हैं, क्या दोनों फोर्सेस का लिखते हैं क्या? नहीं, force of, uh, magnitude of one of the force and into perpendicular distance between these two forces, ऐसे लिखते नहीं लिखते? बिल्कुल उसी प्रकार से यहां पर जब चार्ज लिखा जाता है तो वो भी इसी प्रकार से लिखा जाता है। तो मैंने क्या बोला, यहां तक की कहानी ठीक है, सिंपल सिंपल सी कहानी है। मैंने बोला लेट से, लेट से during process of charging, during process of charging, charging की प्रक्रिया के दौरान किसी समय एट टाइम टी, किसी समय जो चार्ज है आपका वो मैंने मान लिया छोटा क्यू, और जो पोटेंशियल है वो मैंने मान लिया छोटा वी। देखो ये बड़ा वी है, ये छोटा वी है, ये मान सकता हूं, बिल्कुल मान सकता हूं। Since capacity is the absolute property, so I can say that since capacity is absolute property, since capacity is absolute property, so I can say that Q C will be equals to Q by V, Q बराबर C V, हाँ सही है, C will be equals to Q by V। तो मेरे पास में ये दो इक्वेशंस बन के आ रहे हैं, लेकिन जो किसी भी काम की नहीं है। ये इक्वेशन नंबर टू मान लो और ये वाली आपकी इक्वेशन नंबर वन मान लो। तो मैं बोलूं फायदा क्या हुआ? नथिंग। अब मैंने माना कि जब किसी समय टी पर ये capacity थी, चार्ज क्यू था, वी था, so let's say, let's say some additional charge, let's say some additional charge dq is added, dQ is added, मैंने छोटा सा चार्ज dQ क्या कर दिया, इस पर ऐड कर दिया। तो जब मैंने छोटा सा चार्ज dQ ऐड किया है, so it implies small work done, that small work done will be equals to dW। ठीक है, जो छोटा सा वर्क डन आया उसे मैंने dW लिख दिया, और ये जो छोटा सा वर्क डन है वो कितना लिखा जाएगा, तो वो लिखा जाएगा आपका Q into dV, sorry, uh, V into dQ, बराबर है dW बराबर V into dQ, yes और नो? तो आपने बोला सही है, लेकिन मुझे तो टोटल वर्क डन की बात करनी है, so therefore total work done in charging, तो बोलो क्या लिखेंगे, तो आप लिखोगे W बराबर इंटीग्रेशन V डॉट dQ। बोलो सही है क्या? सही है। अब देखो ये जब चार्ज आप डाल रहे हो तो पहले जीरो चार्ज था और फाइनली आपको Q चार्ज तक पहुंचाना है। यस, पहले जीरो चार्ज, भैया इनिशियली तो कोई भी चार्ज नहीं रहा होगा, तो जीरो चार्ज से Q चार्ज तक आपको इसको चार्ज करना है, तो इसमें कितना वर्क डन होगा, तो ये सिंपल सी बात है इंटीग्रेशन। क्यों? क्योंकि ये जो है ये स्केलर क्वांटिटीज हैं, पोटेंशियल और चार्ज क्या है, स्केलर क्वांटिटीज, तो मैं डायरेक्टली इंटीग्रेशन कर पा रहा हूं। यदि ये स्केलर क्वांटिटी नहीं होती तो मैं जैसे इलेक्ट्रिक फील्ड में वेक्टर वगैरह सोचता हूं तो वैसा मुझे यहां पर सोचना पड़ सकता था, लेकिन जो मुझे अब सोचना नहीं पड़ेगा, बिल्कुल सिंपल काम हो चुका है। लेकिन व्हाट अबाउट द वी, ये वी की वैल्यू क्या रखी जाए, तो आप बोलोगे सर जी वी की वैल्यू रखी जाएगी कितनी, जीरो से क्यू, वी कितना आया था, Q upon C into D Q, बराबर। नाउ इंटीग्रेट, इंटीग्रेट करने पर आपको मिलेगा W बराबर वन बाई सी बाहर, Q का इंटीग्रेशन आएगा Q square by two, limit लगेगी जीरो से लेकर के Q तक। बोलो सही है? आगे पुट कर दीजिए तो W बराबर आ गया कितना, Q square by two C, that is the work done. और यही वर्क डन किसके फॉर्म में स्टोर हो जाएगा, this work done will be the energy. मान लीजिए मैं इसे U से रिप्रेजेंट करता हूं तो एनर्जी का फॉर्मूला आएगा Q square by two C. क्या एक ही फॉर्मूले से काम चलाओगे? बिल्कुल नहीं, हम लोग और अलग-अलग फॉर्मूले लिख सकते हैं। कैसे बेटा? Q बराबर है C इंटू V, V क्या है, बड़ा वाला V, तो आप लिखोगे U बराबर CV का स्क्वायर अपॉन टू सी, तो आप लिखोगे U बराबर हाफ, C से एक C कटेगा और एक V स्क्वायर बचेगा, तो ये भी एक फॉर्मूला ही है, हाफ सी वी स्क्वायर। बोलो सही है क्या? तो ये दो मेन फॉर्मूले हैं, और कोई फॉर्मूला बच रहा है क्या जो मैं नहीं लिख पा रहा हूं? क्यू स्क्वायर की जगह, क्यू की जगह सी वी लिख के मैंने कर लिया, और वी की जगह क्यू बाई सी लिखूंगा तो वही आ जाएगा। सी की जगह क्यू बाई वी लिखता हूं तो दो फॉर्मूले बन रहे हैं, हाँ ठीक है। तो भैया दो फॉर्मूले बन रहे हैं, Q square by two C और हाफ सी वी स्क्वायर। ये फॉर्मूले आपको याद रखने हैं। एक और फॉर्मूला यदि मैं चाहूं तो बना तो सकता हूं, वो कौन सा है पता है क्या? यदि मैं C इंटू we को Q लिख लूं तो मेरे पास एक और फॉर्मूला बन सकता है। कैसे? देखो U बराबर half C V into V, so U को लिखा जा सकता है हाफ Q इंटू V। लो भाई एक और फॉर्मूला, तीन फॉर्मूले बना दिए पोटेंशियल एनर्जी। अच्छा पोटेंशियल एनर्जी क्या है ये? Potential energy because work is done in the presence of conservative forces, तो ये यहां पर इसकी पोटेंशियल एनर्जी बन जाती है वैसे, लेकिन हम लोग जनरली बोलते हैं एनर्जी स्टोर्ड। क्या बोलते हैं? Energy stored in the charged capacitor, energy stored in the charge capacitor. बोलो सही है, श्योर है? ओके, आगे बढ़ जाएं हम लोग। आगे बढ़ने पर हमारे पास में जो टॉपिक आता है वो आता है capacitors का सीरीज एंड पैरेलल कॉम्बिनेशन। क्या टॉपिक आता है बेटा? capacitors का series and parallel combination. So आप सबसे पहले हम लोग यहां पर जो बातें करेंगे वो रहेंगी regarding series combination of capacitor. Series combination of capacitor. देखो कई लोग हैं ना, मैं जानता हूं इंतजार कर रहे हैं कि वो सवाल कब आएंगे जिसमें हमारे dielectrics के वन के टू डाल के सवाल करवाने हैं, लेकिन क्या है ना, वो सवाल समझने के लिए आपको पहले इसका सीरीज और पैरेलल थोड़ा थोड़ा सा आना चाहिए, तभी आप उन्हें सीरीज और पैरेलल में अरेंज कर पाओगे, नहीं तो अरेंज ही नहीं कर पाए तो वही मतलब ही नहीं है। ठीक है, तो मैंने क्या माना, लेट से मेरे पास में दो या तीन जितने भी चाहिए उतने capacitor ले लीजिए, लेकिन उसकी कहानी ऐसे है कि देखो ये मेरे पास में पहला capacitor, ये मेरे पास में दूसरा capacitor, ये मेरे पास में तीसरा capacitor, मैंने इसे लगा दिया है यहां पर इस प्रकार से। ये है आपका C1, ये है आपका C2, ये है आपका C3। मैं चाहता हूं कि लेट से इसका जो बैटरी का ईएमएफ है वो E मान लीजिए या व्हाट एवर इट बी, जो भी आप मानना चाहते हैं वो ले सकते हैं, V मान सकते हैं या E मान सकते हैं, जो भी अच्छा लगे। ठीक है, मैंने माना यहां से निकला है Q चार्ज, ठीक है, बैटरी से Q चार्ज निकला, ये Q चार्ज यहां पर पहुंचेगा। अब देखो जाहिर सी बात है ये कंडक्टिंग वायर है, जब ये Q चार्ज यहां पर, अच्छा ये ऊपर का देखो ये माइनस नहीं है, नहीं तो कई लोग है ना इस माइनस में कंफ्यूज होंगे। ठीक है, हम्म, क्या है ना वो डबल कई बार बन जाता है कि नहीं बन जाता वैसे, तो ये प्लस क्यू चार्ज यहां पहुंचेगा, plus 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 plus, बोलो पहुंचा। अब यहां पर प्लस पहुंचते ही ये आपका कंडक्टिंग प्लेट है, तो इस पर क्या होगा, तो बेटा इस पर आपका माइनस चार्ज इंड्यूस होगा ये साइड में, और ये साइड में होगा प्लस चार्ज, ये साइड में क्या होगा, प्लस चार्ज इंड्यूस होगा। लेकिन क्या ये वाला प्लस यहां पर रुक पाएगा क्या? नहीं रुक पाएगा, क्योंकि इसे आगे कंडक्टिव मटेरियल मिल रहा है। तो बेटा इस पर प्लस मिलते ही, सॉरी कंडक्टिंग मटेरियल मिलने के कारण ये प्लस चार्ज आगे भागेगा, और यहां तक पहुंचेगा, बराबर। अब जैसे ही यहां पर प्लस पहुंचा तो इस प्लस के कारण यहां पर फिर से माइनस इंड्यूस हो गया, बराबर। अब आगे की कहानी क्या है बेटा, यहां माइनस इंड्यूस हुआ तो इसके कारण यहां पर फिर से प्लस क्यू इंड्यूस होगा, लेकिन ये वाला प्लस रुकेगा नहीं, ये आगे चलेगा। जब ये आगे चलेगा तो उतना ही चार्ज बेटा यहां पर पहुंच गया, बराबर है, और इस प्लस के कारण यहां पर क्या हो जाएगा, फिर से माइनस चार्ज इंड्यूस होगा। और जब यहां पर माइनस चार्ज इंड्यूस होगा तो ये वाले माइनस के कारण यहां पर प्लस क्यू चार्ज इंड्यूस होगा। और ये वाले प्लस की कहानी ये है कि बेटा इसको आगे कंडक्टिव मटेरियल मिलने के कारण ये क्यू चार्ज वापस लौट के यहां आ गया। मतलब क्या ये क्यू चार्ज यहां से चलते हुए वापस पूरे लूप में घूम के वापस वहीं पे पहुंच गया, यस और नो? तो आपने बोला बिल्कुल सही है। नाउ मैं क्या चाहता हूं, मैं चाहता हूं इनको रिप्लेस करना चाहता हूं। ये तीन तीन capacitor लगा के मैं क्यों खेलूं, मैं चाहता हूं इन तीनों के बदले एक capacitor लगाया जाए जो जिसकी capacity उतनी ही हो जिसमें से क्यू चार्ज फ्लो कर सके, यदि इसका पोटेंशियल आपने ई या वी जो भी माना है। ओके, मतलब मैं चाहता हूं एक ऐसा capacitor जिसमें से यही कहानी रिपीट हो रही हो। ये ई है, ये सी एस मान लेता हूं सीरीज में, और इसमें से भी वही आपका क्यू चार्ज फ्लो हो यहां पर, और आप देख पाएंगे यहां पर ऐसा बनने के पश्चात ये क्यू चार्ज वापस लौट के आ जाए। तो ये मैं चाहता हूं। तो अब मैं क्या बोलूं, तो मैंने बोला कि भैया देखो ये C1 capacitance है तो इसके अक्रॉस पोटेंशियल ड्रॉप मैंने मान लिया V1 है, इसके अक्रॉस मान लिया V2 है, और इसके अक्रॉस मैंने मान लिया V3 है। ठीक है, V1, V2 और V3 तीनों मैंने मान लिए, लेकिन V1, V2 और V3 किसके इक्विवेलेंट होंगे, E के इक्विवेलेंट होंगे, क्योंकि यही E तीन टुकड़ों में डिवाइड होके मिलेगा। यस और नो? तो आई कैन से दैट कुछ हुआ था, हाँ, आई कैन से दैट कि भैया E जो आएगा वो V1 प्लस के V2 प्लस के V3 के बराबर ही होगा। E जो है वो आपका V1 प्लस के V2 प्लस के V3 के बराबर ही होगा। लेकिन यदि मैं इंडिविजुअल लेवल पे बात करूं तो एक बात बताओ भैया, ये चार्ज तो सेम है, ये C1 है V1 है, तो Q बराबर तो C1 V1 बराबर है कि नहीं, यस और नो? अच्छा, ऐसे ये चार्ज Q यहां पर बराबर है, लेकिन ये C2 V2 है, ऐसे यहां पर चार्ज है तो Q C3 into V three के बराबर होगा। बात समझ में आ रही है मैं क्या बोलने की कोशिश कर रहा हूं कि भैया देखो ये Q चार्ज तो सब में से ही फ्लो हो रहा है कि नहीं हो रहा है, मतलब दिस चार्ज इज आइडेंटिकल, और यही यहां पर भी मिल रहा है। तो मैं कहूंगा कि, कि भैया कि आ, Q बराबर C1 V1 Q बराबर C2 V2 और Q बराबर C3 V3, मतलब it implies I can say that कि भैया V1 बराबर Q by C1, it implies V2 बराबर Q by C2 and it implies V3 बराबर Q by C3। Also Q बराबर C into E, C into E. So from here I can see say that ये CS आएगा, आ, E बराबर Q अपॉन CS। बोलो सही है? बस इन वैल्यूज को उठाइए और पुट कीजिए, आपका काम खत्म। कैसे? Q अपॉन CS बराबर Q upon C1 plus Q upon C2 plus Q upon C3। Q Q cancel हो जाएंगे तो 1 upon CS will be equals to 1 upon C1 plus 1 upon C2 plus 1 upon C3। ये आपका सीरीज का आंसर है। बेसिकली आपने देखो रेजिस्टेंस पढ़े होंगे जूनियर क्लासेस में, वहां पर पैरेलल का आंसर ऐसे निकल के आता है, बिल्कुल उसी तरीके से चलता है। डेरिवेशन में कोई ऐसा नहीं है कि मैं कोई हाई फंडू चीजें कर रहा हूं, बिल्कुल भी नहीं, बिल्कुल सिमिलर वे में वैसे ही चलेंगी जैसे, अ, रेजिस्टेंस का पैरेलल केस पड़ा है वैसा ही capacitor का सीरीज है। रेजिस्टेंस का पैरेलल का आंसर और capacitor का सीरीज का आंसर लगभग इक्विवेलेंट तरीके से सॉल्व किया जाता है। देखो अभी तक मैं सवाल सॉल्व नहीं करवा रहा हूं, मैं पहले फॉर्मूले पे फोकस कर रहा हूं, क्योंकि देखो आज के लेक्चर में जितने फॉर्मूले मैक्सिमम पॉसिबल है उतने करने के पश्चात हम लोगों को फिर न्यूमेरिकल में घुसना है। तो न्यूमेरिकल में घुसते समय ऐसा नहीं होना चाहिए कि हमें आधे फॉर्मूले नहीं आ रहे हैं, फिर एक दो बेसिक सवाल किए फिर आगे बढ़ो, तो उसमें क्या लेक्चर का सीक्वेंस भी टूटता है और वो भी एक छोटी सी परेशानी वाली बात है। ठीक है, श्योर हैं? चलो आगे बढ़ता हूं मैं। मान के चलो एक special case, if only two capacitors are present, only two capacitors, तो आप क्या लिखोगे बेटा? आप लिखोगे वन अपॉन सी एस बराबर वन अपॉन सी वन प्लस का one upon C two, take LCM C one C two, तो यहां पर आएगा सी टू प्लस का सी वन, ये है वन अपॉन सी एस। सो इसका मतलब सी एस का answer C one C two upon C one plus का सी टू, दो के लिए आपको याद होना चाहिए और ये एकदम बेसिक चीज है जो आपको आती है, ऐसा कुछ नहीं है कि जो मैंने कुछ नया करवा दिया हो, बिल्कुल भी नहीं है। श्योर है? आगे बढ़ो। नाउ अगला टॉपिक क्या आएगा बेटा? अब आप समझदार हैं, बता सकते हैं क्या आएगा अगला topic. Parallel combination of, parallel combination of Parallel combination of capacitors. बोलो ये है अगला टॉपिक, कर सकते हैं क्या? अब देखो ऐसा तो है नहीं ना कि आप जानते हैं इसका मतलब मैं चीजों को उड़ाते हुए चलूंगा, नहीं, करना तो पड़ेगा। मेरे पास में ये पहला capacitor, मेरे पास में ये दूसरा capacitor, मेरे पास में है ये तीसरा capacitor, और इन तीनों को मैंने कनेक्ट किया है एक बैटरी से। इस बात को ध्यान रखना जरा, बैटरी और capacitor सबके ऑलमोस्ट सिमिलर बन जाते हैं, तो थोड़ा ध्यान रखना। बैटरी और capacitor में फर्क देख लीजिए। बैटरी में दोनों डंडे छोटे और बड़े हैं और capacitor में दोनों सेम हैं। कई लोगों को तो capacitor के बीच में क्रिकेट का ग्राउंड बना देते हैं जब सॉल्व कर रहे होते हैं, तो थोड़ा सा ध्यान से बनाना सिंबल्स को, ठीक है। अच्छा, कहानी वही है बेटा, ये है C1, ये है C2, ये है C3 और ये है V। ये तो गिवन है। मैं चाहता हूं इनको रिप्लेस करना एक सिंगल capacitor से। तो भैया क्या होगा कहानी, यहां से चार्ज Q निकला होगा, ये जो चार्ज Q है वो तीन हिस्सों में बटेगा। ये है आपका Q1, ये है आपका Q2 और ये है आपका Q3। लेकिन इन सब में एक खास बात ये है कि बेटा यहां पर भी पोटेंशियल ड्रॉप V होगा, ये भी V होगा और ये वाला भी V होगा। क्यों? क्योंकि ये पैरेलल में कनेक्टेड है और पैरेलल में पोटेंशियल सेम रहता है। पैरेलल में पोटेंशियल क्या रहता है? सेम रहता है। अच्छा देखो अब होगा क्या, क्या इसी प्रकार से हम लोग चलेंगे? बिल्कुल इसी प्रकार से। कैसे होगा? यहां से Q1 charge आएगा, इस पे प्लस Q1, इस पर माइनस Q1, फिर प्लस Q1 आगे बढ़ जाएगा, फिर यहां से Q2 चलेगा। देखो करके दिखाता हूं मैंने क्या बोला, देखो इस पर आएगा आपका प्लस Q1, यहां पर माइनस इंड्यूस होगा, इसके वजह से यहां पर प्लस होगा। बोलो ये प्लस Q1 यहां पर आ गया निकल के वापस, यहां पर प्लस Q2, यहां माइनस Q2, इसकी वजह से यहां पर प्लस Q2 induce हुआ, ये आपका कंडक्टिंग मटेरियल से आगे बढ़ गया। यहां प्लस Q3, यहां माइनस Q3, इसकी वजह से यहां पर प्लस Q3 induce हुआ, ये आपका चार्जेस आगे चल चुके हैं। मतलब कहानी वही है, Q बराबर है Q1 plus का Q2 plus का Q3। और मैं क्या चाहता हूं, मैं चाहता हूं इन तीनों को रिप्लेस करना, उसकी जगह एक ही capacitor लगाना जिसकी capacity सेम ही हो, जिसे मैंने नाम दिया है सीपी और बैटरी है आपकी वी की। और यहां पर क्या हो रहा है, यहां पर भी वही Q चार्ज चल रहा है और इसके अक्रॉस पोटेंशियल ड्रॉप V ही है, ठीक है। सो दैट्स इट। सो अब मैं क्या करता हूं जरा देखिए बेटा, इसमें पोटेंशियल सेम है, इसमें पोटेंशियल सेम है, तो वही कहानी दोहरानी है और कुछ भी नहीं। कैसे? Q बराबर C1 है, Q बराबर आपका C1 है, लेकिन आपका V तो सभी जगह सेम है, तो आप लिखोगे V बराबर Q1 अपॉन C1, बोलो सही है। सो इट इंप्लाइज Q1 बराबर C1 इंटू V।
V आपका सिमिलर होगा Q2 अपॉन C2 के। डायग्राम देखिए बेटा आपका। सो यहां से आप लिखोगे Q2 बराबर C2 इंटू we, और V आपका बिल्कुल सेम होगा Q3 अपॉन C3 के, जहां से आप लिखोगे Q3 बराबर C3 इंटू वी। बोलो सही है क्या? और आगे जो नेक्स्ट डायग्राम है उसके लिए क्या लिखोगे, तो इसके लिए आप लिखोगे V बराबर Q इंटू CP। सो बेटा Q बराबर Q will be equals to V up, कुछ तो भी गलती कर दी है, सॉरी यार, ये मतलब है ना, ये छोटे से पॉइंट के कारण गड़बड़ी हो जाती है। Q will be equals to CP into V। So V सीधा सीधा ही लिख सकता हूं, तो V लिखने की जरूरत ही नहीं है। सो पुट द वैल्यूज, V बराबर, नहीं लिखने की जरूरत ही नहीं ना, काम ही खत्म हो गया मेरा। ओके, सो आगे आ जाइए और वैल्यूज को पुट कीजिए, तो क्या मिलेगा आपको, Q1 मतलब C1 into V प्लस का C2 into V प्लस का C3 into V बराबर CP into V। V सब जगह कटेगा तो आपको मिलेगा CP बराबर C1 प्लस का C2 प्लस का C3, एंड दैट्स इट। C1 प्लस का C2 प्लस का C3 और दैट्स इट। ये आपका किसका रिजल्ट आ गया बेटा, सीरीज कॉम्बिनेशन का। बहुत आसान, दो होंगे तो C1 प्लस C2। तो यहां पर देखिए रजिस्टर्स के केस में जो रिजल्ट पैरेलल में मिलता है, capacitors के केस में वही रिजल्ट सीरीज में मिलता है। रजिस्टर्स के केस में जो रिजल्ट सीरीज में मिलता है, capacitors के केस में वही रिजल्ट पैरेलल में मिलता है। क्या ये ध्यान रख पाएंगे आप लोग, यस और नो? बोलो, यहां तक किसी को कोई परेशानी है क्या, यस और नो? तो मैं समझ सकता हूं कि बेटा, मैं मान के चलता हूं कि यहां तक तो आपको समझ में आना ही चाहिए, यस और नो। अब हमारे पास में एक छोटी सी चीज और है, और वो ये है कि देखो अभी देखो यहां पर है ना, हम लोग कुछ और चीजें भी मैं आपको सिखाऊंगा, जैसे एनर्जी के केस में ही मैं आपको बात करूं, मैंने तो अभी डायरेक्ट फॉर्मूला आपको लगवा दिया है। अ, जब आपके पास में capacitor, अ, से रिलेटेड जब सवाल बनेंगे, अभी तो सीरीज पैरेलल के सवाल बनेंगे, फिर उसके बाद में आपके बनेंगे जब आपका डाइइलेक्ट्रिक जो है वो पूरा भरा हुआ ना हो, मान के चलो थो छोटी सी थिकनेस का ही हो। ध्यान सुनो मैंने क्या बोला, when capacitance, uh, sorry, capacitor is not completely filled with the dielectric material, instead of that some of the portion or some of the thickness is filled with the, uh, dielectric material, then what will we do? उस समय हम लोगों को क्या करना है ये मैं आपसे पूछना चाहता हूं। ठीक है, बात को समझिए क्या सवाल है। <clears throat> Capacitance of parallel plate capacitor ही है हमारे पास में।
हाँ, तो हम लोग कह रहे थे कि मान के चलो यदि हम लोगों ने पूरे उसमें डायइलेक्ट्रिक मटेरियल ना भरा होता और किसी छोटे से पोर्शन में भरा होता तो उस केस में क्या होता, तो वही हम लोगों को यहां पर देखना है। बेसिकली आप चाहें तो एक हेडिंग डाल सकते हैं, capacity, capacity in case of, in case of compound dielectrics. Basically देखो अब ये जो हेडिंग हो रही है ना खत्म, इसी के बाद में ही आपके लगभग न्यूमेरिकल शुरू होना, अ, लगभग न्यूमेरिकल्स आना आपके चालू हो जाएंगे, ठीक है। सो, अ, लेट्स स्टार्ट करते हैं हम लोग कैसे। मान के चलो अब आपके पास में यहां पर एक, अ, ये है, ठीक है, ये एक मेटल की प्लेट हो गई, यहां पर आपके पास में दूसरी मेटल की प्लेट हो गई, तो ये आपका क्या बन गया, एक parallel plate capacitor मेरे पास में यहां पर, अ, फॉर्म हो गया है। मैंने माना कि इसकी जो डिस्टेंस है वो है आपकी डी, इसकी इनके बीच की जो डिस्टेंस है वो है आपकी डी, इस पर चार्ज क्यू है, चार्ज डेंसिटी सिग्मा है, वो सारी चीजें एज इट इज आ रही हैं। मतलब आप चाहें तो बना सकते हैं, ब्लू लिया है, ओके, तो मैं चाहूं तो बना सकता हूं। इस पर चार्ज प्लस वाला है, प्लस क्यू है, इस पर चार्ज माइनस क्यू है, इस पर चार्ज माइनस क्यू है, ये प्लस क्यू, ये माइनस क्यू, डिस्टेंस डी है, एरिया आपका ए है, चाहे तो मैं यहां पर वापस से लिख देता हूं, एरिया है आपका ए। नाउ अब देखो इन एयर, एयर के केस में यहां पर इस तरह से आपका एक इलेक्ट्रिक फील्ड होगा, यस और नो, तो आपने बोला सही बात है, एयर के केस में ऐसा आपका एक पूरा इलेक्ट्रिक फील्ड होगा और उसकी वैल्यू मैं सिग्मा अपॉन एप्सिलॉन नॉट लिखने वाला हूं, उसमें कोई डाउट नहीं है। लेकिन मैं क्या बोलता हूं, मान के चलो ऐसा हो जाए कि मैं यहां पर एक टी थिकनेस वाला, ठीक है, ऐसा इसकी जो थिकनेस है वो है टी, इसकी जो थिकनेस है, मोटाई है वो कितनी है, टी है। ऐसा डाई इलेक्ट्रिक मटेरियल मैंने यहां पर फिल कर दिया और इसका डाइइलेक्ट्रिक कांस्टेंट के है। देखो ध्यान से रखो मैं क्या बोल रहा हूं, we have introduced a dielectric material of thickness T in between the plates of parallel plate capacitor, yes और नो, तो मैं बोला ठीक है। लेकिन जब ऐसे होगा तो यहां पर जो नेट पोटेंशियल लिखा जाएगा, क्या वो net potential in air medium plus का एयर प्लस मीडियम वाला लिखा जाएगा? एक तो एयर के कारण जो भी पोटेंशियल है और प्लस सिंस यहां पर चार्जेज इंड्यूस होंगे तो उनके कारण भी तो लिखा जाएगा और उसे हम लोग वी मीडियम लिख सकते हैं, यस और नो। मैं बोला सही बात है। अब लेकिन इसको लिखने में ना थोड़ी सी प्रॉब्लम होती है, तो हम लोग क्या करते हैं, इसको इलेक्ट्रिक फील्ड के फॉर्म में कन्वर्ट कर लेते हैं। तो भैया यदि मैं इलेक्ट्रिक फील्ड के फॉर्म में कन्वर्ट करूंगा तो मैं लिखूंगा इसे ई एयर इनटू, भाई देखो ई बराबर, सॉरी we बराबर ई बाई डी, तो V बराबर E, हाँ E बराबर V बाई D, तो V बराबर E इंटू D। तो E एयर, एयर कितने स्पेस में प्रेजेंट है, तो एयर प्रेजेंट है आपकी D माइनस टी में, तो आपने लिखना है D माइनस का T प्लस का मीडियम में क्या लिखोगे, तो E मीडियम इंटू T। बोलो देखो E air D minus T plus E medium T। देखो मैं जानता हूं कई बार है ना ऐसा होता है कि E बराबर dV बाई डी आर, E बराबर minus dV by D R, तो वो लिखते समय ना, इसलिए मैं बार बार याद करता हूं उन चीजों को, भले ही हम लोग पढ़ रहे हैं। देखो आपके साथ में भी ऐसा होता है कई बार, तो आपको भी इन चीजों को ध्यान रखना है कि भैया फॉर्मूला गलत नहीं हो जाए। चलो आगे बढ़ो। तो अब देखो मैं इसे लिख सकता हूं ई एयर डी माइनस का टी प्लस इसे लिख सकता हूं E air upon K into T। बोलो सही लिखा है क्या भाई, E air upon K, okay. चलो ये चल रहा है आपका V, ठीक है, V is the net potential. अब इसमें से E एयर कॉमन निकाल सकता हूं। यदि मैंने E एयर को यहां से कॉमन निकाल लिया तो ये आपके पास में बचेगा D, D minus T plus का T अपॉन K। बोलो यस और नो। D माइनस का T प्लस का T अपॉन K यहां पर बचते हुए नजर आ रहा है। अच्छा, what is the value of E air, तो वो आप सिग्मा अपॉन एप्सिलॉन नॉट लिख सकते हो, कोई दिक्कत नहीं होगी। तो आपके पास में आएगा V बराबर E एयर मतलब sigma upon epsilon naught D minus T plus का T अपॉन K। यस और नो? क्या यहां तक कोई परेशानी? मुझे तो नहीं लगता है किसी को परेशानी होनी चाहिए। लेकिन यहां पर अब आप देखिए, वी नो दैट, देखो कभी भी है ना फॉर्मूला डिराइव करते हैं तब कुछ है ना स्टैंडर्ड स्टेप्स ही होते हैं, उन्हीं को ही फॉलो करना है। Q बराबर सी वी, Q बराबर सी वी, तो C बराबर आएगा आपका Q अपॉन V, C बराबर आएगा Q upon V। Yes okay, so put the value of V, value put करो। तो बेटा V की जब वैल्यू आप पुट करोगे तो आपको मिलेगा C बराबर Q अपॉन V, मतलब ये पूरी value sigma upon epsilon naught D minus T plus का T अपॉन K। यस और नो? बोलो ऐसा ही कुछ मिलेगा क्या? आपने बोला सही बात है। यहां पर से अब एक काम कर सकते हो आप, इस एप्सिलॉन नॉट को ऊपर ले जाओ चाहे तो, यस, और सिग्मा की जगह मैं Q अपॉन A लिख सकता हूं, यस और नो। देखो मैंने क्या बोला, सिग्मा बराबर Q अपॉन A लिख दीजिए और एप्सिलॉन नॉट को ऊपर ले जाइए तो C बराबर आएगा epsilon naught into Q upon Q upon A D minus T plus का T अपॉन K। यस और नो? कैंसलेशन कीजिए बेटा यहां पर, Q से Q कटेगा और A वापस से ऊपर जाएगा तो C बराबर आएगा epsilon naught A upon D minus T plus का T upon K, epsilon naught A D minus का T plus का T upon K। It is the capacity in case of medium, यदि आपका T थिकनेस तक मीडियम भरा हो। मान के चलो, देखो मैं वापस से लिखता हूं फॉर्मूले को तभी आपको समझ में आएगा। C इन मीडियम निकल के आया है epsilon naught A upon D minus का T प्लस का T अपॉन के। बोलो यस और नो? यस। मैंने बोला कि इफ थिकनेस, वो जो डायइलेक्ट्रिक मटेरियल था उसकी जो थिकनेस है T, यदि वो D के बराबर हो जाए तो क्या हो जाएगा? लिख के देखिए तो C मीडियम बराबर आपको मिलेगा epsilon naught A upon D minus D plus D upon K। D से D कटेगा, K ऊपर चला जाएगा तो ये आ जाएगा K epsilon naught A upon D, मतलब K इंटू सी एयर। बोलो आ रहा है क्या? अरे सर ये तो हम पहले ही पढ़ चुके हैं। यस, मैं वही बताने की कोशिश कर रहा हूं कि बेटा हम लोगों ने पहले ही पढ़ लिया और कोई ज्यादा दूर नहीं पढ़ा है, आज के ही लेक्चर में पढ़ा था, सो वहां से ये चीजें निकल के आती हैं। मान के चलो if metal slab is inserted, metal slab is inserted, उतनी ही थिकनेस का, कितनी थिकनेस का? टी थिकनेस का यदि कोई मेटल का स्लैब आपने इंसर्ट कराया तो क्या होगा? तो आप बोलोगे के ऑफ मेटल आपका आएगा कितना? इन्फिनिटी। के ऑफ मेटल कितना होता है? Infinity. So in that case C in presence of metal will be written as epsilon naught A upon D minus T plus T upon infinity, बराबर। तो वन अपॉन इंफिनिटी मतलब जीरो। तो बेटा C ऑफ मेटल आएगा आपके पास में epsilon naught A upon D minus का T। श्योर है, कर सकते हैं या नहीं कर सकते हैं? तो आपने बोला बिल्कुल सही है। ये आपके पास में एक और पॉइंट निकल के आया, मतलब के यदि हम लोगों ने टी थिकनेस वाला मेटल का स्लैब डाला है तो, और यदि पूरा ही मेटल डाल दिया तो, यदि मैंने पूरी तरह से मेटल ही मेटल डाल दिया तो उस केस में क्या होगा? तो उस केस में T बराबर D, तो T बराबर D, तो आप D D लिख के सॉल्व कीजिए, ये जीरो हो जाएगा। तो C मेटल बेटा आपका इनफाइनाइट आ जाएगा। कितना आ जाएगा? इनफाइनाइट आ जाएगा। मतलब हम इनफाइनाइट बोल देंगे लेकिन उससे हमें कोई रिजल्ट नहीं मिलेगा। ठीक है, अब एक और पॉइंट आता है मेरे पास में, वो ये है, देखो सी मीडियम का तो फॉर्मूला ये मेरे पास में मिल चुका है, सी मीडियम का ये फॉर्मूला मेरे पास में मिल चुका है, लेकिन एक बार फॉर्मूला लिखूँगा बेटा फिर से, मैं देखो फिर से बोल रहा हूँ, फॉर्मूला बार बार लिखने से याद होते हैं। एप्सिलॉन नॉट ए अपॉन देखो डी माइनस का टी प्लस का टी अपॉन के, ये कब बन रहा है? देखो मैंने ब्रैकेट जानबूझ के लगाया इस बार, पहले नहीं लगाया था लेकिन अब लगाया। देखो इसको बेसिकली मैं दो पार्ट्स में ऐसे पढ़ सकता हूं कि देखो टी थिकनेस का एक मटेरियल डाला, टी थिकनेस का एक मटेरियल डाला तो बेटा आपके पास में क्या हो गया, टी उतना कम हो गया डी में से और टी बाई के ऐड हो गया। ध्यान सुनो मैं क्या बोल रहा हूं कि जब आपने टी थिकनेस की एक स्लैब डाली, टी थिकनेस की एक स्लैब डाली तो डी में से जो दो प्लेट्स के बीच की डिस्टेंस डी थी उसमें से टी कम हो गई, और टी जब कम हुई तो टी बाई के बढ़ गई, टी बाई के बढ़ गई। तो यदि मान के चलो मेरे पास में ऐसी बहुत सारी प्लेट्स होती, ऐसी बहुत सारी प्लेट्स होती, तो उस केस में मैं क्या करता, मैंने बोला कि if n plates are introduced, n plates are introduced, ठीक है, उनकी थिकनेस है T one, T two, T three and so on T N, ठीक है, and so on T N. लेकिन यहां पर एक पॉइंट और बोला गया है, वो पॉइंट ये है कि बेटा T one plus T two plus T three plus up to so on, और ये जो टी एन है वो सब मिला के है डी, उन सब की थिकनेस मिला के डी कर दिया जाए, तो उस केस में आपका आंसर क्या आएगा, सोचिए और बताइए। बिल्कुल सिंपल, सी या in medium will be equal, देखो मुझे कितना कम करना है टी, मुझे कितना कम करना है टी, टी मतलब T one plus T two plus T three plus up to T N, मतलब डी कम कर देना है, तो डी माइनस का डी तो जीरो हो जाएगा, तो आपके पास में बचेगा कितना, एप्सिलॉन नॉट ए अपॉन, और जितना कम हुआ है उतना बढ़ाना है, तो कितना बढ़ाओगे, तो आप बढ़ाओगे T one upon K one plus T two upon K two plus up to so on, और T N upon K N. That's the final answer of capacity of capacitance when आपके पास में ऐसी बहुत सारी प्लेट्स को आप इंट्रोड्यूस करा देते हो किसके अंदर में, capacitor की प्लेट्स के अंदर में, जिसे हम लोग बोलते हैं आ, जब कंपाउंड डाइइलेक्ट्रिक प्लेट्स हो तो capacitance कितना निकल के आता है। That's it, is it clear to you? अब देखो जितना भी हम लोगों ने आज थियोरी यहां पर पढ़ा है उसके रिलेटेड सारे न्यूमेरिकल्स हम लोगों को पढ़ने हैं, या मैं बोलूं करने हैं, लेकिन उन्हें हम करेंगे कब, जब हम लोग अपने नेक्स्ट लेक्चर में जब आपसे मुलाकात करेंगे उस समय, ठीक है। श्योर है क्या मुझे एक बार इसको रिवाइज कराना चाहिए क्विकली? बेसिकली मुझे लगता तो नहीं है क्योंकि ऑलरेडी देखो काफी लंबा रिकॉलिंग करवाना पॉसिबल भी नहीं है। हम लोग कहां से रिकॉलिंग करा, अच्छा ये वाला चीजें तो मैं पढ़ा चुका हूं, ठीक है, ओके। कहां से रिकॉलिंग करवानी थी, नहीं ये भी करा दिया था, ओके सही है। आ, हेडिंग कहां डाली है यार मैंने, energy of a charge capacitor. Energy of a charge capacitor मैंने क्या बोला भैया, पहले एक प्लेट ली, उसमें पहले तो कोई चार्ज रहा नहीं होगा, लेकिन जब हम लोगों ने एक सिस्टम माना उसका charge Q, potential V, capacity C मानी हुई है, तो जब हम लोग उसे चार्ज कर रहे हैं तो उसको, उसके पास में कितनी एनर्जी स्टोर हो रही है वो हमारा फॉर्मूला चल रहा है। उसके लिए मैंने क्या बोला कि भैया मान चलो जब फुल्ली चार्ज है तो उस समय चार्ज क्यू है, capacity सी, और फुल्ली चार्ज होने पर पोटेंशियल वी है, तो वी बराबर क्यू बाई सी। लेकिन जब चार्जिंग कर रहे होंगे तो ऐसा थोड़ी पूरा चार्ज एक साथ आगे होगा, स्टार्टिंग में तो कुछ भी चार्ज नहीं रहा होगा। मैंने माना किसी समय टी पर जो चार्ज है वो क्यू है और पोटेंशियल जो है वो वी है, जो कि छोटे क्यू छोटे वी है, ठीक है। सो मैंने मान के चलो उसमें कुछ छोटा सा चार्ज डी क्यू ऐड किया, तो छोटा सा चार्ज डी क्यू ऐड करने में छोटा सा वर्क डन किया, जिसे मैंने डी डब्ल्यू माना, डी डब्ल्यू बराबर वी डॉट डी क्यू किया। So total work done in charging कितना हो जाएगा, डब्ल्यू बराबर इंटीग्रेशन जीरो से लेकर के क्यू तक, क्योंकि इनिशियली चार्ज जीरो था, आपको क्यू चार्ज तक पहुंचना है। V dot D Q, V की वैल्यू रखी क्यू बाई सी, इसको इंटीग्रेट किया। इंटीग्रेट मैं इसलिए कर पा रहा हूं क्योंकि ये स्केलर क्वांटिटी है, डब्ल्यू बराबर Q square by two C आ गया। ये जो वर्क डन है वो उसकी एनर्जी के, वो उसकी इंटरनल एनर्जी में स्टोर हो जाएगा as a form of potential energy, U बराबर Q square by two C आ गया। अब क्यू बराबर सी वी मान के यू बराबर हाफ सी वी स्क्वायर, और एक और formula half Q into V, एक तीन फॉर्मूले मेरे पास बन चुके हैं। फिर series combination of capacitor, तीन capacitor को मैंने series में लगाया, उनको एक बैटरी से जोड़ दिया, तो यहां से क्यू चार्ज निकलेगा जो तीनों पर इक्वली डिस्ट्रीब्यूट होगा। क्यू यहां से क्यू चार्ज आया, उसमें minus Q induce, minus Q वाला यहां पर प्लस क्यू में चला जाएगा, प्लस क्यू यहां रुकेगा नहीं क्योंकि ये आगे कंडक्टिंग मटेरियल से कनेक्टेड है, तो ये आगे जाके यहां पहुंचा, प्लस क्यू पहुंचा, लेकिन प्लस क्यू आगे थोड़ी जाएगा, यहां तो बीच में खाली जगह कूद के तो जाएगा नहीं, तो यहाँ पे माइनस क्यू इंड्यूस, और ये सिमिलर ऑन प्रोसेस चली। मैंने बोला इन तीनों को हटा के एक ही capacitor चाहिए, तो उसको मैंने सी एस मान लिया। इस केस में चार्ज इक्वली डिस्ट्रीब्यूट हो रहा है लेकिन पोटेंशियल अलग अलग है, तो बेटा ई बराबर V one plus V two plus V three, Q बराबर C one V one, C two V two, C three V three, सारी वैल्यूज पुट करी और सॉल्व करके one by C S, one by C one plus one by C two plus one by C three आया। और दो capacitor के केस में C one C two upon C one plus का सी टू डायरेक्ट। फिर पैरेलल कॉम्बिनेशन के केस में बेटा यहां से वही तीन capacitor लिए, C one C two C three, इनको मैंने पैरेलल में कनेक्ट किया, बैटरी we लगाई, तो यहां से जो निकला हुआ चार्ज क्यू है वो तीन अलग अलग हिस्सों में डिवाइड हो जाएगा, क्यू वन, क्यू टू और क्यू थ्री। और मैंने माना इन तीनों को रिप्लेस करके एक ही capacitor लगाना सीपी वाला, तो ये मेरे पास में ऐसी सिचुएशन आ गई, तो क्यू बराबर सीपी इंटू वी किया, सॉल्व करने पर सीपी बराबर C one plus C two plus C three आया। मैंने यहां पर एक पॉइंट और बताया, वो ये है कि रेजिस्टेंस इन series का जो फॉर्मूला बनता है वो capacitance इन पैरेलल में बनता है, और जो capacitance इन series है वो capacitance in series, sorry resistance in parallel है वो capacitance इन series का फॉर्मूला बनता है। इसके बाद में है capacity in case of compound dielectric, मतलब क्या है कि मान चलो हमारे पास में पूरा डायइलेक्ट्रिक मटेरियल ना भरा हुआ होता और छोटे छोटे से डायइलेक्ट्रिक मटेरियल भरे हुए होते तो कैसे करते, तो मैंने सबसे पहले एक डायइलेक्ट्रिक मटेरियल भरा, उसकी थिकनेस टी रखी, तो मैंने पोटेंशियल वी बराबर वी एयर मीडियम का पोटेंशियल प्लस मीडियम का पोटेंशियल ऐसे कंसीडर करते हुए इसको एयर को E air D minus T plus medium के लिए electric field of medium into T किया, ई एयर के फॉर्मेट में लेके आया, electric field in air common निकाल के D minus T plus T by K किया। आगे बढ़ा मैंने यहां पर E air sigma upon epsilon naught, इसको सॉल्व किया, वी नो दैट सी बराबर क्यू बाई वी, वी की वैल्यू पुट करी और सिग्मा की जगह क्यू बाई ए रखा, सॉल्व करके C of medium epsilon naught A upon D minus T plus का टी बाई के। ये कब आ रहा है? जब मैंने टी थिकनेस वाला क्या रखा है, डायइलेक्ट्रिक मटेरियल। लेकिन मान के चलो यदि थिकनेस टी बराबर डी हो जाए तो हम लोग वापस से उसी फॉर्मूले की तरफ पहुंच रहे हैं, के इंटू सी एयर वाला। फिर मैंने यहाँ पे बोला यदि मेटल की स्लैब डाल दी जाए तो के मेटल इंफिनिटी हो जाएगा, तो आंसर सी मेटल का epsilon naught A upon D minus का टी हो जाएगा। ठीक है, अब बढ़ेगा घटेगा आपको खुद से सोचना है। यदि मेटल का स्लैब इंसर्ट करने पर capacity इंक्रीज होती है डिक्रीज होती है, आपको खुद से सोचना है। देखो ये प्लस वाली टर्मिनोलॉजी खत्म हो रही है यहाँ पे, तो डिनोमिनेटर डिक्रीज हो रहा है मतलब सी इंक्रीज हो रहा है। आगे बोला मैंने, मान चलो मेरे पास ऐसी बहुत सारी प्लेट्स होती है और उनको इंसर्ट कराना होता, तो बेटा देखो मैंने D minus T plus T by K के फॉर्मेट में लेके आया और एट द एंड आपको ये फॉर्मूला याद रखना है, epsilon A upon T one by K one plus T two by K two plus up to so on T N by K N. और इसी के साथ में हमारा आज का जो लेक्चर है वो खत्म होता है और ये काफी बड़ा लेक्चर था मैं जानता हूं, लेकिन क्या करें, हमें ऐसे ही टॉपिक्स को जल्दी से जल्दी कवर करना है। ठीक है, सो आज के लिए बेटा बस इतना ही, मुलाकात फिर से होगी आने वाले अगले लेक्चर के दरमियान। सो तब तक के लिए धन्यवाद।